हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 03 का लास्ट फाइव ईयर के Question paper को सॉल्व करेंगे, जिसके अंदर में हम बात करेंगे 2016 से लेकर 2022 तक के Question paper के बारे में। इस वीडियो के थ्रू आपका जो syllabus है ऑलमोस्ट 90% कवर हो जाएगा। इस वीडियो को अगर आप देखते हो तो आपको बुक को बस रफली स्टडी करने की जरूरत रहेगी, 90% syllabus ऑलमोस्ट आपका कवर हो जाएगा। साथ साथ में दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, हम पूरी तरीके से समझते हैं, तो इस वीडियो के बाद आपके पास एक लिस्ट बनता चला जाएगा मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन का, जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं, और ऐसा एक लिस्ट बन जाएगा जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके पास में कि जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा चांसेस है आने के वापस एग्जाम के अंदर में। एंड सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होता है कि किसी भी क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन क्या रहा है एग्जाम के अंदर में पूछे जाने का क्वेश्चन का, उसका भी एक लिस्ट आपके पास बनता हुआ चला जाएगा, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। ठीक है, तो इन चीज़ों के लिए वीडियो को जरूर देखिएगा लास्ट तक, जिससे आपको समझ में आए। जो पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो कई बार क्या होता है कि, कि स्टूडेंट बहुत अच्छे से पढ़ता है, उसको चैप्टर का नॉलेज है, किसी भी चैप्टर का अच्छे से नॉलेज है, पर जब क्वेश्चन को थोड़ा घुमाकर एग्जामिनर पूछता है एग्जाम के अंदर में, जब एग्जाम के अंदर में जो क्वेश्चन है उसको अलग तरीके से प्रेजेंट करता है, तब वो फंस जाता है और वहां पे उसके नंबर नहीं बन पाते, नंबर कट जाते हैं। तो उस चीज़ों के लिए हम वर्क करेंगे कि पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन हम समझें कि क्वेश्चन के अंदर में क्या पूछ रहा है। अगर हमें ये समझ में आएगा तो हम उसका आंसर लिखेंगे पॉइंट टू पॉइंट, तब हमें नंबर मिल पाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगा कि जो भी स्टूडेंट्स नए हैं हमारे The E Nub channel पे, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर अभी तक आपने मेंबरशिप नहीं ले रखी है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं The E Nub channel को, सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर कुछ भी डाउट होता है तो अपना नोटबुक लेकर बैठे, नोट डाउन करें, बाद में मुझसे कमेंट करके पूछ लें। ठीक है, जिससे आपको भी वीडियो को भी समझ में आए और बाद में जो भी डाउट हो आपने लिख रखा है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। सोशल मीडिया का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से डायरेक्टली पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो कमेंट करें, मैं लिंक दे दूंगा, वहां से ज्वाइन करके डायरेक्टली अपना डाउट सॉल्व कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले introduction of the question paper लेते हैं, एक बार समझते हैं और आगे भी यूज होता जाएगा। ठीक है, MA History MHI 03, ठीक है, Histography आपके बुक का नाम है, इतिहास लेखन। जून 2016 का Question paper को सॉल्व करने वाले हैं सबसे पहले हम। और आपको पता होगा कि IGNOU के अंदर में दो सेशन होते हैं, जून सेशन और दिसंबर सेशन, तो हर ईयर के अंदर में दो दो Question paper आपको देखने के लिए मिलेंगे। इस Question paper को सॉल्व करने की टाइमिंग टोटल होती है तीन घंटे की, और जो नंबर होते हैं सौ नंबर का Question paper आता है। आपको पांच क्वेश्चन को सॉल्व करना है, टोटल दस क्वेश्चन होते हैं, दस में से पांच हमें सॉल्व करने होते हैं। ठीक है, और सबसे जरूरी चीज क्या है कि क्वेश्चन को सॉल्व करते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपको 500 वर्ड के अंदर में ही उस क्वेश्चन का आंसर लिखना है। हमें पेज मैटर नहीं करता कि आपने कितने पेज भरे, मैटर ये करेगा कि 500 वर्ड के अंदर में आपने आंसर लिखा है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो पहला क्वेश्चन आता है, पहला क्वेश्चन आता है इतिहास लेखन की ग्रीक और रोमन परंपराओं की एक विस्तृत टिप्पणी लिखी है। हमें 500 वर्ड के अंदर में एक टिप्पणी लिखनी है ग्रीक और रोमन इतिहासकारों के बारे में, कि किस तरह से उन्होंने इतिहास लेखन किया। सबसे पहले अगर जो हिस्ट्री वर्ड है, इतिहास है, वो बना कैसे, तो हिस, इतिहास हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में हिस्ट्री कहते हैं, और जो हिस्ट्री वर्ड है हिस्टोरिया से बना है। हिस्टोरिया वर्ड जो था वो किस भाषा से निकला? तो यूनानी भाषा से निकला, ठीक है। यूनानी भाषा का शब्द है हिस्टोरिया, और हिस्टोरिया यूनानी भाषा का जो शब्द है उसका मतलब होता है पूछताछ करना, जांच पड़ताल करना, ठीक है। और इतिहास के जो जनक के तौर पे माना, जिन्होंने इतिहासकारी जो सबसे पहले जिन्होंने हिस्ट्री लिखी, ठीक है, वो हेरोडोटस को माना जाता है, जो एक यूनानी इतिहासकार थे, ठीक है। हेरोडोटस की एक पुस्तिका थी हिस्टोरिका, ठीक है। उस पुस्तक के अंदर में विभिन्न देशों के बारे में जानकारी लिखी गई, जिसमें भारत, फ्रांस और अन्य देशों के बारे में भी बताया गया। उसके अंदर में क्या जानकारी दी गई, तो वहाँ के कल्चर के बारे में, किस तरह का रहन सहन है उसके बारे में, जीवन व्यापन का तरीका क्या है लोगों का, उसके बारे में उसके अंदर में जिक्र किया गया, उसके बारे में वर्णन किया गया, ठीक है। उसी तरीके से एक लीबी करके एक इतिहासकार आते हैं, ठीक है, लीबी करके। लीबी ने क्या किया, लीबी एक रोमन इतिहासकार था, ठीक है, जिन्होंने 142 पुस्तकों का संकलन किया, ठीक है, 142 पुस्तकों का संकलन किया, और यूनानी लेखकों का मतलब जो ये लीबी ने, ठीक है, ये लीबी का मैंने बताया कि 142 पुस्तकों का संकलन किया। वापस से यूनानी लेखकों पे आते हैं। इनका लिखने का तरीका कैसे था, एक तरफ तो देखो, एक तरफ हो गया रोमन इतिहासकार, दूसरी तरफ हो गए ग्रीक या रोमन यूनानी इतिहासकार। तो जो यूनानी इतिहासकार हुआ करते थे, इनका लिखने का क्षेत्र जो था बहुत बड़े एरिया को कवर करते थे। एरिया मतलब ये नहीं कि दिल्ली, मुंबई, पंजाब, ऐसा नहीं, मतलब अलग अलग टॉपिक्स को, वर्सेटाइल थे, अलग अलग टॉपिक्स को कवर करते थे, ठीक है। इनका जो मेन होता था यूनानी इतिहासकार का, वो मानव जीवन के सभी पहलुओं के बारे में लिखते थे, ठीक है, किस तरह से जीवन व्यापन है, किस तरह से आर्थिक स्रोत है, ठीक है, तो सभी पहलू जो भी मानव जीवन के पहलू हैं उनके बारे में यूनानी इतिहासकारों ने केंद्र बिंदु बनाकर लिखना स्टार्ट किया। वहीं पर अगर आप रोमन इतिहासकारों के जीवन के बारे में बात करोगे तो वो आधारभूत प्रश्नों का कोई वर्णन नहीं करते हैं। जैसे लीबी हुए, इन्होंने 142 पुस्तकों का संकलन किया, पर जो भी आधारभूत क्वेश्चंस है उसका उन्होंने आंसर नहीं दिया, ठीक है। तो वो मानव को केंद्र बिंदु ना मानकर उनकी अलग अलग चीजों के बारे में लिखना उन्होंने पसंद किया, ठीक है। यूनानी इतिहासकार द्वारा सत्य की खोज पर बल दिया गया। ऐसा माना जाता है कि यूनानी इतिहासकारों ने जो रियलिटी है, जो सत्य है, जो ट्रुथ है, उसको सबके सामने लाने की कोशिश करी, उसको बेसिस पे लिखना शुरू किया, मानव को केंद्र बिंदु बनाकर लिखना शुरू किया। पर रोमन इतिहासकार द्वारा घटना के संबंधित कारणों के ऊपर में जानकारी दी गई। अगर कोई इंसिडेंट घटा है तो किस प्रकार से घटा, क्यों घटा, उसके रीजंस क्या है, उसके बेसिस पे जिक्र किया गया, ना कि मानव का उसमें रिलेशन रिलेशन दिखाया गया, ठीक है। समाज की स्थापना में यूनानियों ने यूनानियों के व्यक्तियों ने का कोई भी विशेष महत्व नहीं रहा, ये ऐसा माना गया, मतलब उन्होंने ये लिखा, ठीक है। तो ये सारी चीजें रहती है। तो यहाँ पे यूनानियों द्वारा मानव को केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया, पर जो यूनानी सब थे उनका व्यक्तियों के मतलब व्यक्तियों के महत्व में कोई विशेष योगदान रहा नहीं, ये भी देखा जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बेसिक जानकारी थी कि किस तरह से ग्रीक परंपरा है, ठीक है, जो लेखन की, और किस तरह से रोमन परंपरा है लेखन की, वो मैंने आपको बताया। उसके बारे में बस आपको थोड़ा सा और पढ़ना है और उसको यहाँ पे लिख सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाते हैं और बहुत अच्छे से आप एग्जाम अपना दे सकते हो, ठीक है। समझ में आता है।
अगर कहीं पे कोई डाउट हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। थोड़ा सा रफली मैं वापस एक नंबर अपने पहले नंबर क्वेश्चन को बताऊं तो आपको बस डिफाइन करना है दोनों साइड के लेखकों का कि किस तरह से रहा। जैसे यूनानी साइड के जो लेखक थे या ग्रीक साइड के जो लेखक थे, हिस्टोरिया उन्होंने पुस्तक लिखी, ठीक है, हेरोडोटस, और और भी कई सारे लेखक आते हैं, पर मेनली हिस्टोरिया की बात की जाती है क्योंकि जनक के तौर पे वही देखा गया, उस पुस्तक के आधार के बेसिस पे ही बताया जाता है। और दूसरे जो लेखक थे उनका लिखने का तरीका क्या था उसके बेसिस पे ही हम यहाँ पे बात करते हैं। एक तरह से तुलनात्मक क्वेश्चन होता है, कंपैरिजन बेसिस क्वेश्चन है, ठीक है, जिस पे नंबर मिलते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर अगर मैं सेकंड बार बात करूं तो इतिहास लेखन की प्रत्यक्षवादी परंपरा क्या है। अब सबसे पहले ना ये जो प्रत्यक्षवादी वर्ड है, अगर आप ये समझ जाओगे तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। ठीक है, इतिहास लेखन की प्रत्यक्षवादी परंपरा का निर्माण करने वाली विभिन्न इतिहास लेखिकाओं परंपराओं का विश्लेषण कीजिए। अब देखो, प्रत्यक्षवादी परंपरा को पॉजिटिव कॉन्सेप्ट भी कहते हैं, ठीक है, पॉजिटिव कॉन्सेप्ट, पॉजिटिव फिलोसफी भी बोला जाता है, ठीक है। और इसकी जो सबसे पहले शुरुआत की जाती है किसके द्वारा की जाती है, तो ऑगस्ट कांत के द्वारा शुरुआत होती है इसकी फिलोसफी की, पॉजिटिव फिलोसफी की। अगर कई बार कंफ्यूज करने के लिए आपको प्रत्यक्षवादी परंपरा के बजाय, ठीक है, वहां पे अगर लिख, लिख के आ जाए ऑगस्ट कांत की जो परंपरा थी उसका बात बताइए, ठीक है, ऑगस्ट कांत, तो तो भी आपको प्रत्यक्षवादी परंपरा के बारे में बताना है क्योंकि उसके जनक के तौर पे वही माने जाते हैं, ठीक है, ऑगस्ट कांत। इसके नाम जो है कांते कांत ऐसे करके अलग अलग जगह अलग अलग लिखे हुए हैं, तो एक बार अपना जो बुक है उसको जरूर देख लेना, ठीक है, क्योंकि जो मैं जिस बुक से आपको पढ़ा रहा हूँ वहां पे लिखा हुआ है ऑगस्ट कांते, ठीक है। तो इस तरह से इनका, इन्होंने क्या किया, पॉजिटिव फिलोसफी की धारणा रखी सबके सामने में। इस अवधारणा के जनक के तौर पे ऑगस्ट कांटे को माना जाता है, ठीक है। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी अठारह सौ बयालीस के अंदर में, उस पुस्तक का नाम था the the system of positive polity, ठीक है, the system of positive polity policy, जो अठारह सौ सत्तावन के अंदर में मतलब लिखी गई थी और पब्लिश हुई थी, अठारह सौ बयालीस के अंदर में इन्होंने आया था, इनका आया था कोर्स ऑफ पॉजिटिव फिलोसफी। दो बुकें लिखी थी, एक कोर्स ऑफ पॉजिटिव फिलोसफी का और the system of positive polity का, ठीक है, एक अठारह सौ बयालीस के अंदर में और दूसरा अठारह सौ सत्तावन के अंदर में। उसी के बेसिस पे ये प्रत्यक्षवाद की धारणा सबके सामने आई। प्रत्यक्षवाद का अर्थ क्या होता है, सामाजिक घटनाओं का प्रत्यक्ष रूप से निरीक्षण करके उसके बारे में निष्कर्ष तक पहुंचना। कोई भी सामाजिक घटना है उसके बारे में डायरेक्टली आप गए, ठीक है, आपने उसको खुद एनालाइज किया और एनालाइज करके उसके निष्कर्ष तक पहुंचे कि ये घटना इस तरीके से घटी है, ठीक है। इसी तरह से हम बात करें तो इसके कारण क्या है, ठीक है, प्राकृतिक विद्वानों ने तेजी से इसका विकास हुआ, जो प्रत्यक्षवादी है ना ये बहुत ज्यादा फैला। रीजन इसका ये रहा कि ये थोड़ा अलग तरह की विचारधाराओं पे बेस्ड था, ये सामाजिक घटनाओं का प्रत्यक्ष रूप से प्रत्यक्ष रूप से निरीक्षण की बात करता था। कुछ भी घटा तो पहले तक की, इससे पहले की विचारधारा क्या थी, आपने सुना उसके बारे में लिखा, ठीक है, जो आपने लोगों से सुना है कि हाँ ऐसा होता है तो आपने उसके बारे में लिख दिया। पर यहाँ पे जब पॉजिटिव फिलोसफी आता है तो उसके बाद होता है कि पहले निरीक्षण करो, खुद जाओ पहुंचो, उसको निरीक्षण करो, उसके बाद लिखा जाएगा। तो ये चीज़ें थोड़ी सी चेंजेस आना शुरू होता है। इसके कारण से क्या होता है कि जो नए विज्ञान जो विद्वान बनने लगे वो उनका झुकाव इसकी तरफ ज़्यादा रहने लगा, ठीक है। इसके इसके द्वारा किसी पदार्थ का अध्ययन कल्पना के बेसिस पे नहीं किया जाने लगा, ठीक है, अध्ययन के ऊपर जोर दिया गया। पर पहले क्या होता था कि कुछ भी घटा तो उसके बेसिस पे हमने कल्पना किया, अच्छा ऐसे ऐसे हुआ होगा तो उसके बेसिस पे हमने लिखा। पर यहाँ पे कल्पना को छोड़कर अध्ययन के ऊपर में जोर दिया जाने लगा, ठीक है। कल्पना के आधार पर नहीं लिखा जाता था। प्रत्यक्षवाद के माध्यम से ही सामाजिक घटनाओं का अध्ययन वैज्ञानिक विधि द्वारा किया जाने लगा, जो मैं आपको बता रहा था, ठीक है। इससे पहले की जो बेसिस थे इतिहास लेखन का या किसी और चीज़ों का, तो वहां पे क्या होता था कि उसके उसके अंदर में सबसे मेन चीज़ दिखाया जाता था कल्पना को माना जाता था कि कल्पना करना, उसके ऊपर लिखना, कल्पना करके वहां पे उसको डिफाइन करना, ये चीज़ें मेन रहती थी। प्रत्यक्षवाद के माध्यम से सामाजिक घटनाओं का अध्ययन वैज्ञानिक आधार पर किया जाता है। कोई भी घटना घटी है तो किस तरह से वैज्ञानिक आधार पर उसको सत्यता की जांच की जाएगी कि वो घटना सही है या नहीं है। कैसे जांच की जाएगी? अगर आप उसको जाओगे डायरेक्टली, आपने उसको इन्वेंट किया, ठीक है, इन्वेंट मतलब वहाँ पे आविष्कार करना नहीं, इन्वेंट मतलब वहाँ पे आप गए उसको जाके इंटरेक्ट किया, किस तरह से हुआ है घटना, उसके बारे में जानकारी ली, तब आपको क्या हुआ, किस प्रोसेस से हुआ, क्या कारण था, आप तब उसके बारे में जानकारी मिलेगी। घर पे बैठकर एक रूम में आपने कल्पना कर लिया कि ऐसे ऐसे हुआ होगा तो फिर तो आपको जानकारी नहीं मिलने वाली, ठीक है। तो इस चीज़ के बारे में यहाँ पे बात किया गया। यहाँ पे अगस्त कांट के साथ साथ में एक और इतिहासकार आते हैं इसके अंदर में ही, रोमन एरो करके आते हैं, रोमन एरो जो उन्नीस सौ छियासठ के अंदर में, 1966 के अंदर में आते हैं। दो प्रत्यक्षवाद के संबंधित घटनाओं के अवलोकन में उनका विश्लेष विशेष योगदान रहा, जिसके अंदर में उन्होंने कहा कि घटनाओं के बीच में पाए जाने वाले संबंधों का नियमित करने के लिए नियमों की खोज करना, ठीक है, प्रत्यक्षवाद का उदाहरण माना जाता है। कोई भी घटना हुआ, ठीक है, किसी भी घटना का संबंध क्या है, किस तरीके से वो घटा है, किस तरह से वो रिलेट करता है, उसके बारे में जानकारी जुटाना ही प्रत्यक्षवाद बताता है। उस घटना को नियमित तौर पर, ठीक है, किस तरह से नियमों की खोज करना, किस तरह से नियम है, क्या रूल है, रेगुलेशन है, उसके बारे में बात करना ही प्रत्यक्षवाद कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। प्रत्यक्षवाद को इंग्लिश में हम कहते हैं पॉजिटिव फिलोसफी, ठीक है। प्रत्यक्षवादी की जो परंपरा है या लेखन का जो मेनली चीज क्या कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि कल्पना पे ना जोर देकर, ठीक है, खुद उसका विश्लेषण करना, जांच पड़ताल करना, घटना का संबंध क्या है, किस तरह से वो नियम आधारित है, उसके बारे में जानकारी जुटाना, वो यहाँ पे मेन फोकस में रखकर बोला जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा कहता है सल्तनत काल में इतिहास लेखन, ठीक है, लेखन के इंडो फारसी परंपरा का एक लेखन, मतलब किस तरह से इंडो फारसी परंपरा थी उसके बारे में बात करना है। यहाँ पे दो चीजें आपको याद रखना है तीसरे क्वेश्चन के अंदर में। पहला जो आपका वर्ड है सल्तनत काल, और दूसरा जो वर्ड है यहाँ पे इतिहास लेखन की इंडो फारसी परंपरा, ठीक है। अब देखो सल्तनत काल है क्या।
सल्तनत काल उस काल को कहा जाता है जैसे जहां पे मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गजनवी, कुतुबुद्दीन ऐबक, रजिया सुल्तान, ये जो पूरा इन अलग अलग राजाओं का जो टाइम पीरियड रहा जिन्होंने इन्विजन किया इंडिया के ऊपर में और उसके बाद उन्होंने राज करना स्टार्ट किया, ठीक है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, उस पूरे टाइम पीरियड को सल्तनत काल के तौर पे देखा जाता है। ठीक है, जहां पे मेनली शुरुआत मोहम्मद गौरी से होता है, मोहम्मद गजनवी से होता है, कुतुबुद्दीन ऐबक से होता है, ठीक है, रजिया सुल्तान से होता है, ये सारे सल्तनत काल के अंदर में माने जाते हैं। अब सल्तनत काल समझ में आता है, यहाँ पे एक आएगा मुगल काल का कि मुगल काल का लेखन विशेषता बताइए, और दूसरा आएगा सल्तनत काल का। तो दोनों के अंदर में आपको ध्यान रखना है, गलती नहीं करी, करिएगा जिससे आपके नंबर कटे। कई बार क्या होता है कि बच्चे सल्तनत काल और मुगल काल को एक समझ के लिख देते हैं। ठीक है, लास्ट ईयर जब मैंने बताया था तो बहुत सारे Students ने ऐसा ही किया था। ठीक है, तो इस बार थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सल्तनत काल के अंदर में जब हम बात करते हैं इंडो फारसी परंपराओं का, तो एक इस तरह से दिखाने की कोशिश की गई आपके बुक में कि जो भारतीय लोग थे उनके पास इतिहास लेखन की कला नहीं थी, ठीक है, उनको इतिहास लेखन के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी। तो ये देखा गया सल्तनत काल के अंदर में जितने भी राजा हुए उन्होंने अपने पर्सनल इतिहासकार रखना स्टार्ट किया, लेखक रखना स्टार्ट किया जो राजाओं के लिए लिखते थे। ठीक है, सल्तनत काल के अंदर में इतिहासकारों को राज दरबार के अंदर में संरक्षण प्राप्त हुई, ठीक है, उनको रिजर्व किया गया एक तरह से, मतलब उसको सुरक्षा दी गई, संरक्षण दिया गया राज दरबार के अंदर में लेखकों को। ठीक है, लेखकों को सरकारी पदों पर आसीन दिया गया, उनको जगह दी गई, पोस्ट दिए गए, सरकारी पद दिए गए कि आपको राजा के पास रहना है। दूसरा काम क्या किया गया, कई तरह के लेखक हुआ करते थे, ठीक है, और कई तरह के इतिहासकार हुआ करते थे, उसके बारे में अभी हम बात करेंगे। तो उन लेखकों को आज़ादी दी गई, स्वतंत्रता दी गई कि आप राजा के बारे में लिख सकते हो, पर अगर आप राजा के पास रहकर राजा का ही खाकर राजा के बारे में गलत तो लिखोगे नहीं। तो नॉर्मली ये हुआ कि राजा का प्रभाव लेखकों के ऊपर में ज़्यादा दिखता था, उन्होंने राजाओं के लिए लिखा, राजाओं का नहीं लिखा, राजाओं के लिए लिखा कि राजा ने जो बोला उसको लिखा उन्होंने। ठीक है, तो वो इतिहासकार की जानकारी हमें मिलती है, उस इतिहास के बारे में हमें जानकारी मिलती है। कई सारे लेखक हुए, ठीक है, आप इसके बारे में थोड़ा सा बुक में पढ़ोगे तो आपको बहुत सारे लेखकों के नाम आपको मिलेंगे जो आप पॉइंट आउट कर सकते हो और एग्जाम में अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो। अब यहाँ पे बोलते हैं कि किस किस तरीके से लिखने के इतिहास की विधि क्या थी, तो यहाँ पे कई तरह की विधि देखने के लिए मिलती है। मैंने तो नॉर्मली अगर लिखन विधि के अंदर मैं बात करूँ लिखित के रूप में, तो कई सारे इतिहासकार हैं, राजाओं ने उनको इतिहासकारों को अपॉइंट किया, चाहे आप बात करोगे मोहम्मद गौरी का, मोहम्मद गजनवी का, कुतुबुद्दीन ऐबक का, तो उनके टाइम पीरियड में भी अलग अलग इतिहासकार को अपॉइंट किया गया, उनके राज दरबार के अंदर में संरक्षण दी गई, राजाओं के बारे में लिखा गया, जो भी इवेंट्स होते थे राजाओं के थ्रू उनको उसके अंदर में नोट डाउन किया गया। साथ साथ के अंदर में राजा द्वारा किस तरह के कार्य किए जा रहे हैं, ठीक है, उसके राजनीति करने का तरीका क्या है, उसको मेन फोकस में रखकर भी यहाँ पर चीज़ें बताई गई, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें रहती हैं उनके इतिहास लेखन के अंदर में। साथ साथ ने साथ साथ में राजाओं ने क्या किया, जो गायक हुआ करते थे, जो कवि होते थे, उनको भी उन्होंने स्थान दिया, ठीक है, वो भी इतिहास लेखन का कार्य किए, पर मौखिक आधार पर। किस तरह से राजाओं की बड़ाई करते थे वो गानों के गानों के अंदर में, गीतों के अंदर में, और वो लोगों तक पहुंचाते थे। अब मान लो जो मोहम्मद गौरी था या मोहम्मद गजनवी था या कुतुबुद्दीन ऐबक था, सबने सबको पता है कि ये बंदा बाहर से आया, हमें हराकर हमें हमारे ऊपर ही राज कर रहा है, तो ये बंदा अच्छा तो है नहीं, ठीक है, सबको पता है बहुत बेकार बंदा है, पर फिर भी उसकी इमेज कैसे बनेगी, तो उन्होंने क्या किया कि इन तरह के, इस तरह के कवि को, इस तरह के इतिहासकारों को उन्होंने बुलाया जो राजाओं के बारे में अच्छा लिखना शुरू किया कि देखो राजा ने तुम्हारे लिए ये काम किया, राजा ने तुम्हारे लिए ये बनवाया, ये चीज़ ऐसे ऐसी चीज़ ऐसे करके वहाँ पे बताना शुरू किया, और उसी के आधार पर, उसी के आधार पर यहाँ पे इतिहास लेखन बनता है। तो यहाँ पे दो तरह के इतिहास देखने के लिए मिलते हैं, थोड़ा सा झुकाव आपको एक तरफ ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा इस वाले क्वेश्चन के अंदर में, और मेनली इस बुक के अंदर में ज़्यादातर क्वेश्चनों के अंदर में ऐसा ही है, जहाँ पर कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन है तो वहाँ पे झुकाव एक तरफ ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। अगला क्वेश्चन, सूक्ष्म इतिहास क्या है? सूक्ष्म इतिहास मतलब देखो छोटे स्तर का इतिहास, सिंपल सी बात है। सूक्ष्म इतिहास है क्या? पिछले साल ये क्वेश्चन आया हुआ था और बहुत सारे बच्चे जो थे कंफ्यूज हो रहे थे कि सर सूक्ष्म इतिहास है क्या। तो दो तरह के इतिहास होते हैं, एक जनोन्मुखी इतिहास और एक सूक्ष्म इतिहास। जनोन्मुखी इतिहास के बारे में हम आगे बात करेंगे, अभी सूक्ष्म इतिहास के बारे में बात करें तो इसकी मेनली शुरुआत 1970 में इटली से मानी जाती है, ठीक है। इटली के अंदर में सूक्ष्म इतिहास की जो कॉन्सेप्ट था वो विकसित हुआ। सूक्ष्म इतिहास का मतलब क्या होता है कि सबसे विशिष्ट पहलुओं पर, ठीक है, किसी घटना के छोटे पैमाने पर जांच करना, ठीक है। कोई भी घटना घटा, कोई भी इंसिडेंट हुआ तो सबसे छोटे स्तर पर जाकर जांच करना सूक्ष्म इतिहास कहलाता है, ठीक है। सूक्ष्म, अ, मतलब सूक्ष्म इतिहास का जो अध्ययन है स्थानीय महत्व को देखते हुए, ठीक है, अ, एक मतलब एक पर्टिकुलर एरिया, पर्टिकुलर महत्व को देखते हुए सीमित रहता है, एक मतलब सीमित दायरे के अंदर में ही उसकी स्टडी की जाती है, उसका लेखन किया जाता है, तो उसको हम सूक्ष्म इतिहास कहते हैं। इसके अंदर में बात करें तो कोई भी घटना या गांव, ठीक है, या समुदाय तक ही सीमित रहता है। कोई भी घटना, कोई भी इंसिडेंट हुआ सिर्फ उसकी बात कर रहा है, कोई भी व्यक्ति है सिर्फ उसकी बात किया जाता है, कोई भी समुदाय है तो सिर्फ उसकी बात किया जाता है। कहा जाता है कि एक व्यक्ति के बारे में गहन अनुसंधान, ठीक है, बहुत ज्यादा रिसर्च करके, ठीक है, उसको लिखना सूक्ष्म इतिहास के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसके जो इतिहासकार देखे जाते हैं, कई सारे इतिहासकार हैं, पर सबसे मेनली आते हैं एम एम बोस्टन करके, ठीक है। एम एम बोस्टन स्थानीय इतिहास, इतिहास लेखन के मतलब अधिकतर भाग जो उनका अध्ययन का रहा सूक्ष्मदर्शी इतिहास के अंदर में आता है एम एम बोस्टन का, ठीक है। सूक्ष्म इतिहास क्या है? स्थानीय और मौखिक इतिहास के निकट का संबंध माना जाता है। मौखिक इतिहास जो भी मैं बता रहा था ऊपर के अंदर में, ठीक है, जहां पे राजाओं द्वारा कवा, अ, अ, गीतों के थ्रू, गानाओं के थ्रू वहां पे जो इतिहास फैलाए जाते थे वो मौखिक इतिहास का भाग है। तो यहाँ पे जो सूक्ष्म इतिहास क्या है वो मौखिक मतलब स्थानीय और इतिहास, वापस से आते हैं एक बार टॉपिक पे। एम एम बोस्टन जो है मेन इसके लेखक माने जाते हैं सूक्ष्मदर्शी दर्शी इतिहास के। रीजन क्या है कि सूक्ष्मदर्शी इतिहास का जो ज़्यादातर वर्क है, जो इतिहास लेखन का तरीका है, एम एम बोस्टन का पाया जाता है, ठीक है। उन्होंने ज़्यादातर जो इतिहास का अध्ययन किया वो सूक्ष्मदर्शी दर्शी आधार पर किया। अगर वो किसी इवेंट को कवर कर रहे तो सिर्फ वो इवेंट तक ही सीमित थे, किसी व्यक्ति को कवर कर रहे तो सिर्फ व्यक्ति तक ही सीमित थे, किसी समुदाय, किसी ग्राम को कवर कर रहे तो वहीं तक थे, तो उसको सूक्ष्मदर्शी इतिहास के तौर पर देखा गया।
सूक्ष्मदर्शी इतिहास की अगर हम बात करते हैं तो मौखिक इतिहास भी इसके मतलब रिलेट करता है इससे। रीजन के मौखिक इतिहास होता गया है तो मौखिक इतिहास भी आगे एक क्वेश्चन आने वाला है आपका नेक्स्ट Question paper के अंदर में। मौखिक इतिहास मतलब मुंह से बोला गया इतिहास। आप कई बार किस्से कहानियों में सुनते हो कि राजा ऐसा हुआ करते थे, ठीक है, महाराजा ऐसा हुआ करते थे, ये ऐसा काम किया उन्होंने, ठीक है, हम पढ़े नहीं उनके बारे में, कोई बुक नहीं मिली, पर फिर भी हमें चीज़ें वो याद हैं या फिर हमने सुना है, वो धीरे धीरे word to word mouth to mouth pass हुआ है आगे, ठीक है, तो वो मौखिक इतिहास के तौर पे जाना जाता है। तो सूक्ष्म इतिहास का मौखिक इतिहास से संबंध बताया जाता है कि वो दोनों सिमिलर हैं, ठीक है। सूक्ष्म इतिहास का जो सामान्य लोगों के लिए उपलब्ध कराया जाना आवश्यक है क्योंकि उसके अंदर में बारीकी से डिटेल को कवर किया जाता है। सूक्ष्म इतिहास जो है रानकेवादी परंपराओं के आलोचक माने जाते हैं। जो सूक्ष्म इतिहास वाले थे वो रानकेवादी जो परंपरा है उसके आलोचक के तौर पे देखे जाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो सूक्ष्म इतिहास एक सिंपल सा एक लाइन में बोला जाए तो एक व्यक्ति के मद्देनजर जो इतिहास लिखा जाता है, छोटे स्तर पे जो इतिहास लिखा जाता है उसको हम सूक्ष्म इतिहास बोलते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो बहुत जरूरी है आपके लिए। अगला क्वेश्चन जो आता है आपका, अगला क्वेश्चन आता है सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, ठीक है। सबाल्टर्न शब्द से आप क्या समझते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो दोस्तों एक चीज और मैं आपको बता दूं तो जो MA History MHI 03 का जो प्लेलिस्ट है आपके The E Nub के ऊपर में, आप जाइए यूट्यूब पे, वहां पे आपको पूरी प्लेलिस्ट मिलेगी MA History MHI 03 का। तो बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं जो आपको इस चैप्टर के अंदर मिल रहे हैं, चाहे सूक्ष्मदर्शी इतिहास हो, चाहे सबाल्टर्न अध्ययन हो, ठीक है, चाहे आपका कोई और टॉपिक हो, वो सभी टॉपिक एक पर्टिकुलर अलग-अलग वीडियो के अंदर में, इंडिविजुअल वीडियो के अंदर में अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए लिखा गया है, बताया गया है आपको। आप अगर उन वीडियो को भी देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे मैं बस रफली आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ क्वेश्चंस के साथ में कि ये क्वेश्चन है, इसके अंदर में ये चीज़ें लिखना है, ये मतलब बनता है, ठीक है। यहाँ पे बस हम यही रफली बात करेंगे जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि इस क्वेश्चन के अंदर में ये आंसर लिखना है और इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबाल्टर्न अध्ययन से हम क्या समझते हैं। सबाल्टर्न अध्ययन की परियोजनाओं का विकास की चर्चा कीजिए। अब देखो सबाल्टर्न अध्ययन होता क्या है, तो सबाल्टर्न अध्ययन को निम्न वर्गीय अध्ययन भी बोला जाता है, निम्न वर्गीय, ठीक है। निम्न वर्गीय मतलब क्या, एक छोटे स्तर पर निम्न वर्गीय, ठीक है। सबाल्टर्न अध्ययन के जो प्रणेता थे जिन्होंने इसके मतलब बारे में लिखना शुरुआत किया, वो भारतीय इतिहास लेखन के क्षेत्र में एक नई विचारधारा के रूप में स्थापित करने की कोशिश की गई और स्थापित भी हुआ सबाल्टर्न अध्ययन। भारतीय इतिहास लेखन की जो परंपरा थी उसकी नई शुरुआत सबाल्टर्न अध्ययन के थ्रू माना जाता है, जिसके अंदर में क्या आता है कि जो असंतुष्ट लेखक थे, जो सेटिस्फाइड लेखक नहीं थे, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, वो सामूहिक रूप से प्रकाशन करना शुरू किया, सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में जुड़ना शुरू किया और इसके, इसके बेसिस पे ही सबाल्टर्न अध्ययन का विकास हुआ और भारत के इतिहास लेखन में एक नई शुरुआत सबाल्टर्न अध्ययन की मानी जाती है इतिहास लेखन के अंदर में।
निम्न वर्गीय प्रसंग अर्थात सबाल्टर्न अध्ययन के जनक के तौर पर रंजीत गुहा को माना जाता है। जो सबाल्टर्न अध्ययन के जनक थे वो, वो कौन थे? तो रंजीत गुहा यहाँ पे उसके जनक के तौर पे देखे जाते हैं। ठीक है, रंजीत गुहा, रंजीत गुहा इनके जनक माने जाते हैं। और इस प्रसंग की जो शुरुआत है मौजूदा इतिहास लेखन के अंदर में बहुत ज़्यादा आलोचक के तौर पे देखा गया। ठीक है, मौजूदा इतिहास के अंदर में कई जगह पे इसकी आलोचना भी की गई और इनके द्वारा भी कई सारे इतिहासकारों की कई सारी जगहों पे इनकी आलोचना, इन्होंने भी आलोचना करी। ठीक है, यहाँ पे माना जाता है कि जो इसकी शुरुआत हुई, सबाल्टर्न अध्ययन की शुरुआत हुई तो उन्नीस सौ अंठानवे से, 1998 से इसकी शुरुआत मानी जाती है सबाल्टर्न अध्ययन की। और इसका टाइम पीरियड है अलग अलग बुकों में अलग अलग थोड़ा सा देखने के लिए मिलेगा, तो एक बार अपना नोट डाउन कर लीजिएगा कि आपके में टाइम पीरियड क्या है आपके बुक के अंदर में। ठीक है, तो इसके अंदर में क्या देखा जाता है कि इतिहास लेखन की जनता की आवाज क्या है, जनता क्या चाहती है, जनता का अवलोकन करना। अगर मान लो हम इतिहास में किसकी स्टडी करते हैं, इवेंट्स की स्टडी करते हैं, इवेंट किससे जुड़े हुए हैं, लोगों से जुड़े हुए हैं, इंसानों से जुड़े हुए हैं, तो वो क्या कहना चाहते हैं, उनकी आवाज क्या है, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। ठीक है, किस तरीके से जो इस हिस्ट्री को स्टडी करने का तरीका है उसको थोड़ा सा चेंज करके, मॉडिफाई करके यहाँ पे स्टडी की जाती है। ठीक है, यहाँ पे बात की जाती है कि इस विचार के संबंध इतिहासकारों के लेखकों द्वारा शुरुआत हुई, जो भी इतिहासकार थे, जो भी लेखक थे, उसके द्वारा इसकी ये शुरुआत की जाती है। इसके अंदर में किसके बारे में लिखा जाता है, तो कबीलों के बारे में, किसानों के बारे में, सर्वहारा वर्ग, जो जो सर्वहारा वर्ग था उसके बारे में, ठीक है, समूहों के बारे में, कभी-कभी जो मध्यम वर्ग थे उनके बारे में यहाँ पे विश्लेषण किया गया, उनके बारे में इतिहास लिखा गया। ठीक है, तो यहाँ पे मेनली ये कहा गया कि जो पहले के जो पुराना तरीका इतिहास लेखन का, उसके अंदर हमें मानव को केंद्र बिंदु बनाकर नहीं लिखा गया। ठीक है, तो यहाँ पे जो तरीका है वो थोड़ा सा चेंज होना चाहिए, वहां पे मानव को केंद्र बिंदु बनाकर लिखा जाना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे इसके अंदर में बात किया गया कि जनता की आवाज की अवहेलना करने का आरोप लगवाया लगाया गया। जो पुराना हिस्ट्री था, जो पुराना इतिहास लिखने का तरीका था, उसके अंदर में जनता क्या बोल रही है, मानव क्या बोल रहा है, उसको आपने सुना ही नहीं, बिना सुने ही आपने लिख दिया, इसके बारे में यहाँ पे बोला गया। उसके बाद ही यहाँ पे सबाल्टर्न अध्ययन का आता है कि भैया भारत के अंदर में कई सारे निम्न वर्ग हैं, कई सारे छोटे छोटे लोग हैं, और भी हैं, किसान हैं, भूमियां हैं, और भी चीजें हैं, ठीक है, उनके बारे में आपने लिखा ही नहीं, तो उसके बेसिस पे यहाँ पे सबाल्टर्न अध्ययन, निम्न वर्गीय इतिहास या रंजीत गुहा का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे शुरुआत होता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि निम्न वर्गीय इतिहास क्या है तो भी आपको यही आंसर लिखना है। ठीक है, सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में रंजीत गुहा की भूमिका क्या है तो भी यही लिखना है। ठीक है, रंजीत गुहा के कॉन्सेप्ट को समझाना है अगर करके कुछ भी आता है तो भी आपको यही लिखना है। ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखिएगा। इसके अंदर में कई सारे इतिहासकार आगे चल के जुड़ते हैं, रंजीत गुहा मेनली जनक के तौर पे देखे जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे मध्यम वर्गीय को फोकस करके यहाँ पे लिखा गया। ठीक है, इसके अंदर में आते हैं इतिहासकार एरिक हॉब्स, रेडमन विलियम्स, ठीक है, स्टुअर्ट मॉल, स्टुअर्ट हॉल, ठीक है, जॉर्ज लेफ्रेप, क्रिस्टोफर हिल, ठीक है, ई पी ऑप्शन करके, ठीक है, ई टी ऑप्शन करके यहाँ पे आते हैं। और भी कई सारे इतिहासकार थे जो इसके अंदर में शामिल होते हैं जिन्होंने सबाल्टर्न अध्ययन को सपोर्ट किया, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन हमारा कहता है पश्चिम में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मार्क्सवादी इतिहास लेखन पर टिप्पणी कीजिए। अब देखो पश्चिम में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ कब, देखो अब द्वितीय विश्व युद्ध का टाइम पीरियड क्या, आप कमेंट करके बताइए कब से कब तक द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। अब जैसे ही सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, आपको कमेंट करके बताना है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर कब हुआ, ठीक है, कब से कब तक चला सेकंड वर्ल्ड वॉर। देखते हैं कितने बच्चों को आंसर पता है इसके बारे में, ठीक है। सेकंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ तो उससे पहले तक मार्क्सवादी की विचारधारा थी दुनिया के अंदर में, समाजवाद की विचारधारा भी थी दुनिया के अंदर में, और पूंजीवाद की विचारधारा तो चल ही रही थी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो मार्क्सवादी की विचारधारा थी या जो समाजवाद की विचारधारा थी, उनके आधार पर ये हमेशा कहा जाता था कि दोबारा कभी युद्ध जैसी स्थिति बन नहीं सकती है, पर फिर भी युद्ध हुआ। तो उसके बाद जो काफ़ी सारे जो मार्क्सवादी इतिहासकार थे, जो मार्क्सवादी विचारधारा को सपोर्ट करते थे, वो मार्क्सवाद के विचारधारा के खिलाफ ही बोलने लगे। ऐसा नहीं था कि उन्होंने मार्क्सवाद का पक्ष छोड़ दिया, उन्होंने थोड़ा सा बोलने के तरीके में चेंजेस किया, ठीक है। जो कॉन्सेप्ट था बोलने का, मार्क्सवादी का जो पुराना कॉन्सेप्ट था, उसके अंदर में चेंजेस की मांग करना शुरुआत की और दो गुटों में बढ़ता हुआ दिखता है यहाँ पे मार्क्सवाद, ठीक है। यूरोपीय देशों के राजनीतिक और संरक्षित जो रूप था, स्तर था, उसके अंदर में परिवर्तन आया, ठीक है। सैद्धांतिक स्तर के अंदर में परिवर्तन आया, जो उनके कॉन्सेप्ट थे, जो सिद्धांत था, उसके अंदर में परिवर्तन आता है। जो भी मार्क्सवादी थे या फिर जो भी यूरोपीय देश के राजनीतिक और सिद्धांतिक स्तर थे, उसके अंदर में यहाँ पे परिवर्तन देखा जाता है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में। मार्क्सवादी जो विचारक थे उनके आपसी मतभेद यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, आपस में ही वो लड़ रहे हैं, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि इस प्रकार के लेखन ने भारतीय देशों के अंदर में इतिहास इतिहासकारों इतिहासकारों को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया, क्योंकि सपोज करो आप काफ़ी समय से पुराना तरीके लिख रहे हो और अचानक से एक नया कॉन्सेप्ट आता है, दो भागों में बढ़ जाता है आपका कॉन्सेप्ट को, और जो नया वाला कॉन्सेप्ट है वो रिलेट करता है आपसे, ठीक है। तो उसके बेसिस पे यहाँ पे लिखा जाना बहुत ज़्यादा शुरुआत होती है, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे देखा जाता है कि इसका जो मार्क्सवादी इतिहासकार की नई दिशा प्रदान करी, जो मार्क्सवादी विचारधारा था एक नई दिशा प्रदान करी, वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा लोगों के लिए, ये माना गया। साथ साथ में मार्क्स और एंग्लोस का जो सिद्धांत था वो दो जगह बढ़ता हुआ दिखता है। किस तरह से बढ़ता है, तो पहला जो पुराना सिद्धांत के अंदर में कहा गया कि एक उत्पादक शक्ति के ऊपर में, जो उत्पादक शक्ति है जिसने उत्पादन किया है, ठीक है, प्रोड्यूस किया है, उसके ऊपर में बल दिया गया, ठीक है, उसके उसके इतिहास लिखा गया कि जिसने प्रोड्यूस किया उसके बारे में बल देकर उसके बारे में लिखा गया, ठीक है। जो विचारधारा था उसके इर्द गिर्द घूम रही थी, एक प्रोड्यूसर के इर्द गिर्द घूम रही थी, ठीक है, जिसने उत्पादन किया, जिसने प्रोड्यूस किया, किसी चीज को बनाया है, उसके इर्द गिर्द घूमती थी। पर जबकि नई विचारधारा थी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में, उसके अंदर में कहा गया कि इतिहास संबंधित अनेक लेखकों ने इतिहास की धारा का निर्धारण, ठीक है, उत्पादन संबंधित वर्ग संघर्ष पर बल दिया, ठीक है। उत्पादन के साथ साथ में वर्ग संघर्ष, किस तरह से आपस में जो मतभेद हो रहा है, किस तरह से आपस में जीवन व्यापन के जो तरीके हैं या किस तरह से आपस में रह रहे हैं, वर्ग संघर्ष का आधार क्या है, वर्ग संघर्ष के आधार के बेसिस पे यहाँ पे नए कॉन्सेप्ट को जन्म दिया, ठीक है। और ये यहाँ से मार्क्सवादी विचारधारा का दो भागों में बंटता है, ठीक है, समझ में आता है। मार्क्सवाद की जो विचारधारा है मेनली मार्क्स और एंगल्स की विचारधारा मानी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इनकी विचारधारा थी, पहले की विचारधारा के अंदर में उत्पादन के ऊपर में जोर दिया जाता था, जबकि दूसरी विचारधारा के अंदर में उत्पादन के साथ साथ में वर्ग संघर्ष को भी इंपॉर्टेंस माना गया और यहाँ पे वर्ग संघर्ष को भी केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय पुनर्जागरण के बारे में विवादास्पद दृष्टिकोण पर एक आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए। अब देखो, भारतीय पुनर्जागरण की अगर हम बात करते हैं तो पुनर्जागरण है क्या? पुनर्जागरण का नॉर्मल सा हिंदी में मतलब होता है दोबारा से जगना, ठीक है। दोबारा से जगना मतलब क्या, सो रहे थे क्या अब तक? नहीं, यहाँ पे दोबारा से जगने का मतलब क्या होता है कि अंधविश्वास कुरीतियों से बाहर आना, ठीक है, और अपने वापस से समाज के अंदर में आना, शामिल होना, ठीक है, पुनः जागरण। भारत के अंदर में जो पुनर्जागरण की शुरुआत है, यहाँ पे मेनली कई तरह के कॉन्सेप्ट देखने के लिए मिलते हैं। अगर आप उपनिवेश काल के अंदर में देखोगे तो राजा राम मोहन राय, ये सारे जो अलग-अलग इतिहासकार रहे या फिर जो मतलब समाज सेवी रहे, उनका योगदान माना जाता है पुनर्जागरण के अंदर में भारतीय दृष्टिकोण के हिसाब से। विदेशों के अंदर में क्या था, जैसे इटली के अंदर में बात करोगे, रिनेसा वर्ड होता है पुनर्जागरण का, तो इटली के अंदर में, फ्रांस के अंदर में, वहां पे चर्च जो संप्रदाय था, वहां पे चर्च की किस तरह से पकड़ थी, पादरी की किस तरह से पकड़ थी, चर्च का किस तरह से महत्व था, पोप का किस तरह से महत्व था, उसके बेसिस पे उसको चैलेंज करते हुए यहाँ पे पुनर्जागरण की शुरुआत हुई थी। उसका प्रभाव भारत के अंदर में भी देखने के लिए मिलता है। भारत के अंदर में किस तरह से मिलता है कि वहां पे सामाजिक अधिकारों की बात की जाती है, मौलिक अधिकारों की बात की जाती है, ठीक है, जो अंधविश्वास होता है, कुरीतियां होती है, उससे बाहर निकलने की बात की जाती है, तो भारतीय पुनर्जागरण के बारे में बात की जाती है, ठीक है। यहाँ पे मेनली क्या होता है कि कई सारे इतिहासकार रहे या फिर कई सारे समाजसेवी रहे, उन्होंने पुनर्जागरण के कॉन्सेप्ट को लोगों के सामने रखा, जो कुरीतियां थी उसको तोड़ने की बात करी, ठीक है। जैसे कि इसमें बात करोगे सती प्रथा हो गया, ठीक है, बाल विवाह हो गया, भ्रूण हत्या हो गया, ये सारे क्या पुनर्जागरण के ही पार्ट है। मूर्ति पूजन का जो विरोध होता था, ठीक है, छुआछूत होता था, जो ये सारे थे अस्पृश्यता वाले, ये सारे क्या है पुनर्जागरण के ही पार्ट के अंदर में आते हैं। तो यहाँ पे आप उसको डिफाइन करके लिख सकते हो। जो मैंने यहाँ पे आंसर बोला है वो बस आपको समझाने के लिए बोला है, बुक के अंदर में थोड़ा सा अलग लिखा हुआ है, तो आप उसको बुक से पढ़ोगे तो आपको बेटर समझ में आ जाएगा, ठीक है। मेनली जो कॉन्सेप्ट मैं समझाना चाहता था वो ये था, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो हमारा आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत के राष्ट्रवादी इतिहास, ठीक है, ये लेखन की विवेचना कीजिए। अब राष्ट्रवादी इतिहास क्या होता है, सबसे पहले राष्ट्रवाद होता क्या है उसके बारे में आप समझोगे तो राष्ट्रवादी इतिहास के बारे में आपको समझ में आएगा। राष्ट्र, सब राष्ट्र मतलब होता है एक देश, राष्ट्रवादी मतलब देश की विचारधारा, देश के लिए विचारधारा, देश की विचारधारा। राष्ट्र मतलब एक देश, राष्ट्रवादी मतलब राष्ट्रवाद मतलब क्या हो गया, उस देश की विचारधारा, उस देश के लिए विचारधारा, और राष्ट्रवादी जिसने उस विचारधारा को फॉलो किया। तीन चीज, पहला चीज के अंदर में आ जाता है राष्ट्र, ठीक है, जो जिसके बारे में जिसका मतलब हो जाता है कि देश, ठीक है, राष्ट्रवाद उस देश के लिए विचारधारा, ठीक है भैया ये भारत है, भारत के लिए मेरा जो सहानुभूति है वो राष्ट्रवाद कहलाया, ठीक है। और राष्ट्रवादी अगर हम बात करते हैं तो जो मैं इस विचारधारा को फॉलो कर रहा हूँ तो मैं राष्ट्रवादी कहलाया। तो जो राष्ट्र के प्रति संवेदन थे, ठीक है, उनकी विचारधारा किस तरीके से, उनकी इतिहास लेखन के तरीका क्या था, इसके बारे में जोर कर बात करते हैं। तो ये जो पूरा क्वेश्चन है उपनिवेश काल के इर्द गिर्द घूमता है। उपनिवेश काल की हम बात करते हैं तो वो पूरा टाइम पीरियड क्या था जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे, वहां पे हमारे पास स्वतंत्र अधिकार नहीं था लिखने का, ठीक है। तो अगर कोई इतिहासकार राष्ट्रवादी विचारधारा का समर्थक भी था और राष्ट्रवादी विचारधारा को केंद्र बिंदु बनाकर लिखता था तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाती थी। रीजन क्या था कि आप अगर राष्ट्रवाद के पक्ष में लिख रहे हो तो अल्टीमेटली आप उपनिवेशवाद के विरोध में लिखोगे, क्योंकि राष्ट्रवाद उपनिवेशवाद का समर्थक नहीं था। राष्ट्रवाद अपनी राष्ट्र की एकता स्वतंत्रता की मांग करता था, ठीक है। तो यहाँ पर राष्ट्र को केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया जो चीजें, वो यहाँ पे उपनिवेशवाद के विरोध में लिखा गया जो भी चीजें, वो राष्ट्रवाद इतिहास कहलाता है, ठीक है। ज़्यादा इसके साक्ष्य नहीं मिलते, नॉर्मली जो भी लिखे गए उसका अंग्रेजों ने उस तरह से उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई करी, ठीक है, ये देखने के लिए मिलता है। पर आपको थोड़ा सा अगर बुक से पढ़ोगे तो आपको बेटर समझ में आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका जो अगला Question paper है दोस्तों, अगला Question paper आता है दिसंबर 2016 का, ठीक है। Question paper का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ले तो सेम Question paper है, ठीक है। MA History MHI 03 इतिहास लेखन, तीन घंटे का टाइम है, सौ नंबर का पेपर आता है, पांच क्वेश्चन का आंसर देना है, टोटल 500 वर्ड के अंदर में ही आपको इन क्वेश्चनों का आंसर देना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है वो आता है यहाँ पे, इतिहास लेखन की रानकेवादी परंपरा को समझाइए। रानकेवादी परंपरा है क्या, ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। रानके जो है, रानकेवादी परंपरा, इनका पूरा नाम है Leopold von Ranke, Leopold Leopold von Ranke, ठीक है। इनकी जो विचारधारा है, सत, मतलब इनका जो देखा जाएगा पूरा टाइम पीरियड लियोपोल्ड रानके का 1795 से लेकर 1886 तक इनका पूरा टाइम पीरियड चलता है लियोपोल्ड रानके का। ये 19वीं शताब्दी के जर्मन इतिहासकार के तौर पे जाने जाते हैं, ठीक है, 19वीं शताब्दी के जर्मन इतिहासकार के तौर पर। इन्होंने जो इनका इतिहास लिखने का तरीका था वो अनुभववाद को आधार पर उन्होंने लिखना स्टार्ट किया, अनुभव के बेसिस पे, ठीक है। ये नई परंपरा की शुरुआत मानी जाती है इतिहास लेखन के अंदर में लियोपोल्ड रानके का। रानकेवादी परंपरा के तौर पे इनका इतिहास लेखन की विधि को जाना गया। कई बार पे अगर ये पूछ लिया जाए कि अनुभववादी, ठीक है, इतिहास लेखन क्या है, तो भी आप लियोपोल्ड रानके को ही बताओगे, ठीक है, समझ में आता है। <coughs> सॉरी, इन्होंने नई परंपरा का इतिहास लेखन के अंदर में शुरुआत करते हैं। रानके की जो कृतियां थी, कई सारी इनकी पुस्तक लिखी गई, उसके बेसिस पे यहाँ पे लियोपोल्ड रानके की जो विचारधारा था वो सबके सामने आता है। अनुभववादी इतिहास लेखन का तरीका सबके सामने आता है। क्या क्या लिखा उन्होंने, कौन कौन सी पुस्तकें लिखी, तो the Ottoman and Spanish Empire, the पोश ऑफ रोम, ठीक है, पोर्स ऑफ रोम यहाँ पे लिखा गया, देयर चर्च एंड स्टेट्स लिखा गया, इनके द्वारा पुस्तक लिखी गई। History of reformation in Germany, ठीक है। रोमन की जो मान्यता थी, क्या मान्यता थी रोमन की, तो इतिहासकारों को अतीत का अध्ययन करते समय वर्तमान को केंद्रित करके लिखना चाहिए, वर्तमान सरकार से बचना चाहिए, इन्होंने रोम रोमन रानके ने माना, ठीक है। रानके की क्या मान्यता थी, रानके का ये कॉन्सेप्ट था कि अगर मान लो आप कभी हिस्ट्री को अध्ययन कर रहे हो, ठीक है, क्या कर रहे हो, इतिहास का अध्ययन कर रहे हो, तो जब भी इतिहास का अध्ययन कर रहे हो तो वर्तमान सरकार, ठीक है, जो भी प्रेजेंट में गवर्नमेंट है उससे बचना चाहिए, ठीक है, उसके केंद्र बिंदु ना मानकर नहीं लिखना चाहिए, जो घटना घटी है उसको केंद्र बिंदु मानकर उसके संबंधों को देखकर लिखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर वर्तमान सरकार के पक्ष में रहोगे या विपक्ष में रहोगे तो उसका कहीं ना कहीं इंपैक्ट दिखता है आपकी लिखावट पे, ठीक है, तो ये यहाँ पे माना गया, ठीक है। यहाँ पे उनका धारणा थी, उनकी मान्यता थी कि जो भी इतिहासकार है वो इस तरीके से लिखे। यहाँ पे साथ साथ में वो ये कहते हैं कि जिस काल का अध्ययन कर रहे हो उस काल के लोगों को कौन कौन से मुद्दे महत्वपूर्ण है उसके बारे में लिखें। सपोज करो अगर हम हड़प्पा सभ्यता पढ़ रहे हैं तो हमें दो मिनट के लिए ये सोचना पड़ेगा कि हम हम उस टाइम पीरियड के अंदर में जी रहे हैं। अगर हम उसकी स्टडी कर रहे हैं हड़प्पा सभ्यता की तो हमें ये सोचना पड़ेगा, ठीक है, हमें ये एज्यूम करना पड़ेगा, कल्पना करना पड़ेगा कि हम हड़प्पा सभ्यता के टाइम पीरियड में है, वहां पर उस टाइम पीरियड में क्या क्या चीजें अवेलेबल थी, उसके हिसाब से हमें उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, तब हमें जाकर एक प्रॉपर आंसर मिलेगा। अगर हम आज के हिसाब से 21वीं शताब्दी के हिसाब से समझेंगे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में कुछ प्रॉब्लम हुआ, किसी को कुछ बुलाना है, तो पहले के टाइम पे ये माना गया कि वो अलग अलग तरह की आवाज़ें निकाल कर बुलाते थे, चित्रकारी करते थे, ठीक है। तो अब हम ये थोड़ा ना बोलेंगे भैया उसने क्या किया, व्हाट्सअप इंस्टॉल किया, इंस्टॉल करके और हाय कम here ऐसा करके मैसेज लिख दिया और वो बंदा आ गया। तो वहां पे अलग तरीका था, तो हमें उसके हिसाब से सोचना पड़ेगा। उनको कुछ समझ में नहीं आता था तो मतलब भूख लगी है तो जंगलों में जाते थे, शिकार करते थे, पूरा एकदम मारना दौड़ना पीटना ऐसा होता था जानवरों के पीछे। आज के समय में क्या है, कुछ समझ में नहीं आया, जोमेटो पे गए खाना मंगा लिया, स्विगी पे गए खाना मंगा लिया, तो वो चीज़ें थोड़ी ना थी ऑप्शन। तो हमें क्या करना पड़ेगा, रानकेवादी के थ्रू ये लिखा गया कि अगर कोई इतिहासकार जिस काल का अध्ययन कर रहा है, जिस घटना का अध्ययन कर रहा है, जिस टाइम पीरियड का अध्ययन कर रहा है, तो उस घटना को उस समय के लोगों के हिसाब से जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, जो महत्वपूर्ण संबंध हैं, उसको आधार बनाकर लिखना चाहिए, उनसे रिलेटेड होना चाहिए, ये नहीं कि आज के हिसाब से आप लिख दो। यहाँ पे लियोपोल्ड रानके द्वारा ये कहा गया, ठीक है। रानके एक अनुभववादी इतिहासकार के तौर पे जाने जाते हैं और सभी सस, मतलब जो मतलब सभी जो स्रोत हैं उसके अंदर में इनका समान महत्व माना जाता है इतिहास के अंदर में, ठीक है। वरीयता क्रम के आधार पर, मतलब ये रानके ने दो सजेशन और भी दिया इन्होंने कि कोई भी आप घटना का अध्ययन करने गए हो तो जो भी आपके पास रिसोर्स है, स्रोत है, ठीक है, अलग एक घटना के अंदर में कई सारे स्रोत होते हैं कि भैया ये भी ये भी ये भी जानकारी के स्रोत ही है, ठीक है, तो सभी स्रोतों को समान महत्व के आधार पर देखना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि यार ये वाला ना इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, ये वाला इंपॉर्टेंट कम है, ठीक है। स्रोत मतलब क्या, जो भी घटना का आपको जानकारी देते हैं, जिससे भी आपको घटना के बारे में जानकारी मिलती है, तो सभी स्रोतों का समान महत्व होना चाहिए। साथ साथ में क्या, वरीयता क्रम के आधार पर कि सबसे पहले ये वाला स्रोत आएगा, ये नहीं कि आगे पीछे। मान लो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी की आप स्रोत लिख रहे हो तो आपने सबसे पहले पतन बता दिया कि हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया, ठीक है। उसके बाद में आप उनके जीवन सर्कल के बारे में बताते हो, फिर उनके नगर व्यवस्था, मतलब आगे पीछे कर दोगे तो चीजें बेकार हो जाएंगी, ठीक है। पतन आप बताते बताते चार लाइन पतन का बताया, उसके बाद में जीवन व्यापन का बताने लग गए, ठीक है। तो मतलब क्या ये तरीका नहीं है एक्सप्लेन करने का। तो यहाँ पे क्या किया, वरीयता क्रम के आधार पर पहले ये आएगा, पहले वो आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, वरीयता क्रम के आधार पर, ठीक है, सीरियल बेसिस के बेसिस पे यहाँ पे लिखने की बात की गई रानकेवादी परंपरा के अंदर में, ठीक है। समझ में आता है। यहाँ पे क्वेश्चन यही बनेगा, लियोपोल्ड रानके की परंपरा क्या है वो बताइए, या रानकेवादी परंपरा की आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए, ये आ गया, या फिर अनुभववाद जो इतिहास लेखन है वो किस प्रकार का है, ये आएगा। क्वेश्चन को थोड़ा सा आपको याद रखना है, जो मैं कह रहा था ना पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन, यही होता है दोस्तों पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन. अगर आपको ना इस वीडियो के अंदर में कहीं भी कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके बेझिझक पूछ लीजिएगा, वीडियो लंबी बनने वाली है, ठीक है। और अ, अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हो तो नॉर्मली यूजफुल वीडियो है, अगर आप नहीं पढ़ रहे हो तो फिर तो वेस्ट ऑफ टाइम मेरा भी और आपका भी है, ठीक है। एक उम्मीद बस ये कर सकता हूँ मैं कि जो भी Students हैं, अगर आपको बेनिफिट मिल रहा है, आपको समझ में आ रहा है, वीडियो अच्छी लग रही है, तो कमेंट जरूर करें, लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर भी करें। जो भी आपके ग्रुप है फ़ोन लिस्ट के अंदर में, उन ग्रुपों में जरूर इस लिंक डालें, इस वीडियो का लिंक डालें, जिससे उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आता है सल्तनत काल के दौरान में इतिहास लेखन। अभी मैंने पीछे में सल्तनत काल वाला क्वेश्चन करवाया था तो 2016 जून के Question paper के अंदर में, तो आप वहां से इस क्वेश्चन का आंसर देख सकते हो। मेनली अगर सल्तनत काल के बारे में बात करते हैं तो मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गजनवी, कुतुबुद्दीन ऐबक और रजिया सुल्तान का जो टाइम पीरियड है उस समय में इतिहास लेखन किस प्रकार का था उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है इंडो फारसी इतिहास लेखन के अंदर में, ठीक है। तो अभी मैंने ये वाला क्वेश्चन बताया था, तो आप पीछे जाकर समझ सकते हो अगर समझ में ना आया हो तो। तीसरा जो क्वेश्चन आता है यहाँ पे आ जाता है सूक्ष्म इतिहास से आप क्या समझते हैं। ये वाला भी अभी क्वेश्चन मैंने करवाया, जहां पर एक छोटे स्तर पर इतिहास का अध्ययन किया जाता है, एक व्यक्ति का, एक ग्राम का, एक समुदाय का, उसको हम सूक्ष्म इतिहास बोलते हैं। इस वाले क्वेश्चन का भी जो है 2016 के Question paper के अंदर में, जून के Question paper के अंदर में हैगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको कर सकते हो। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो इतिहास लेखन की प्राचीन परंपराओं, जो प्राचीन परंपरा है वो किस प्रकार की रही, ठीक है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो इतिहास लेखन की जो भारतीय प्राचीन परंपरा है, तो इसके अंदर में ये देखा जाता है कि जो नए इतिहासकार आए, ठीक है, मतलब प्राचीन परंपरा की हम बात करते हैं तो जैसे मुगलों का आगमन हुआ या सल्तनत काल के इतिहासकारों का आगमन हुआ तो उन्होंने भारतीय इतिहास को ना के बराबर माना, ठीक है। यहीं पर अल बरूनी करके एक इतिहासकार आते हैं, ठीक है, अल बरूनी, अलबरूनी करके एक इतिहासकार आए, उन्होंने बोला क्या है, भारतीय को लेखन कला का अनुभव नहीं था, भारतीय को लेखन कला नहीं आती थी, वो अभिन्न थे, उनको लेखन कला के बारे में नहीं पता था, ये माना जाता है, ठीक है। हिंदू ऐतिहासिक तिथिक्रम के बारे में अवगत नहीं थे, उनको तिथिक्रम जो भी घटना घटी है, जो भी घटना के बारे में बताते हैं, उनको एग्जैक्ट डेट ही नहीं पता कि कब घटी। हम कहते हैं कि राम, मतलब सॉरी राम नहीं बोलना चाहिए, आ, वो एक राजा था, उसने ऐसे राज किया। भैया राजा तो था, कब राजा था, किस टाइम पीरियड में राजा था, कब का मान लूं मैं, चार दिन पहले या चार सौ साल पहले? तो यहाँ पे अवगत, उनको तिथि के बारे में अवगत नहीं है, ये अलबरूनी ने बोला। साथ साथ में अलबरूनी कहते हैं कि जो भी वो पुरानी बातें करते हैं, जो भी किस्से कहानियां वो सुनाते हैं, ठीक है, वो सिर्फ एक मनगढ़ंत कहानी के बेसिस पे ही लगता है, क्योंकि उनको ना तिथि का पता है ना किसी एग्जैक्ट नॉलेज है उसके बारे में, ठीक है, इतिहास लेखन के बारे में कोई स्रोत नहीं है, लिखित स्रोत नहीं है उनके पास, ठीक है। तो इस तरीके से उनको डिफाइन किया गया, मतलब एक इमेज बनाई गई कि भारतीय इतिहास लेखन किस प्रकार का है। जबकि आप प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन की बात करोगे तो उसके अंदर में आता क्या क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन के आधार के बेसिस पे हम कहें तो धार्मिक ग्रंथ सबसे इंपॉर्टेंट हमारे प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन के अंदर में आते हैं। धार्मिक ग्रंथ कौन कौन से हैं? तो महाभारत, रामायण, वैदिक साहित्य सारे आते हैं इसके अंदर में। वेद, वेद के अंदर में चार वेद जिसके अंदर में संपूर्ण इतिहास के बारे में जानकारी है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक है, सारे क्या हैं, वेद हैं जिसके अंदर में पूरे ब्रह्मांड की जानकारी ऑलमोस्ट दी गई है। सूत्र साहित्य है, ठीक है, गृह सूत्र, कल्प सूत्र और धर्म सूत्र, ये सूत्र साहित्य के अंदर में भी कई तरह की जानकारी दी गई है, ठीक है। उसके बाद में आता है रामायण, जैसे जो बड़े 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 जो रामायण जैसे ग्रंथ है, रामायण को टोटल सात खंडों में विभाजित करके लिखा गया। महाभारत है, रामायण है, ठीक है, भगवत गीता है, ठीक है। रामायण का जो सात खंड थे क्या क्या था? बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, ठीक है, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, युद्ध कांड और उत्तरकांड। उत्तरकांड के अंदर में लवकुश गाथा आती है, आपने देखा होगा डी नेशनल पे जब वो लॉकडाउन चल रहा था उस टाइम पे, ठीक है। तो इस तरीके से इनके अंदर में ही हमारे भारतीय प्राचीन इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। पुराण, पुराण टोटल आठ अट्ठारह तरह के पुराण होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर में मेनली मैं बताऊं तो ब्रह्म पुराण, ठीक है, विष्णु पुराण, वायु पुराण, ठीक है, भगवत पुराण और मार्कंडेय पुराण और भी अठारह जो इसके अंदर में ईटीसी करके अठारह सौ अठारह पुराण टोटल आते हैं। इसके अंदर में हमें भारतीय जानकारी मिलती है। उसके बाद में यज्ञ वल्लभ जैसे जो ग्रंथ है यज्ञ वल्लभ, जिसके अंदर में यज्ञ करने की विधि क्या है, हर तरह के यज्ञों के बारे में जानकारी दी गई है, तो उस उन पुस्तकों के थ्रू हमें भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। साथ साथ में बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म की शुरुआत उसी समय मौर्य समय से में टाइम पीरियड में हुआ, तीसरी चौथी शताब्दी के अंदर माना जाता है मौर्य बौद्ध धर्म की शुरुआत, ठीक है। तो बौद्ध धर्म के अंदर, बौद्ध धर्म के जो पुस्तकें लिखी गई उससे भी हमें मानव समाज के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। कई तरह की पुस्तकें बौद्ध धर्म के अंदर में लिखी गई, जैन धर्म के अंदर में कई सारी पुस्तकें लिखी गई, ठीक है। तो उनके थ्रू भी हमें भारतीय प्राचीन इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। पर देखा यह जाता है कि जितने भी बाहरी इतिहासकार आए, बाहरी मतलब जो बाद में आए, बाद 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 में और बाहर से आए, उन्होंने भारतीय इतिहास को ना के बराबर समझा, ठीक है। उन्होंने ये माना कि जो भारतीय लोग हैं वो मनगढ़ंत कहानियां सुनाते हैं, उनको तिथि के बारे में जानकारी नहीं है, वो इतिहास लेखन की कला से वो अवगत नहीं है, पर हमारे पास पहले से इतनी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, आज तक हम पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है। हमें सही से मैं कहूँ तो आप में से ज़्यादातर जो वीडियो देखने वाले व्यूअर हैं, अगर उनसे चार वेदों के नाम पूछ लिया जाए तो उनको चार वेदों के नाम सही से लिखना भी नहीं आएगा, ठीक है, जो अभी मैंने चार वेद बताए थे। तो बहुत सारे, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, बहुत सारे आप में से होंगे अगर आपको आता है तो, ठीक है। तो इस तरीके से भारतीय परंपराओं को इतिहास लेखन के अंदर में दिखाया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करें, सामान्यीकरण क्या है, जर्नलाइजेशन इसको कहते हैं इंग्लिश के अंदर में, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पिछले साल Question paper में आया हुआ भी था। सामान्यीकरण है क्या, जर्नलाइजेशन। जब हम इसकी बात करते हैं तो यहाँ पे आता है क्या कि जब हम किसी काल के अनेक कालखंडों में विभाजित करके, मान लो कोई काल है, कोई टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड क्या, जैसे 2022 के अंदर में क्या क्या घटना घटा, ठीक है, इसके बारे में हम बात करते हैं, या फिर 2022 की हम बात करते हैं, अगले क्या क्या घटना घटा, ठीक है। अभी तक हम नवंबर तक की पूरा, आज कौन सा दिन है, तो आज थर्टीन नवंबर है, तेरह ग्यारह बाईस है आज टोटल। हम बात कर रहे हैं कि एक जनवरी से लेकर तेरह ग्यारह बाईस तक में क्या क्या घटना घटा, इसके बारे में बताओ। तो इसको हम क्या एक सांस में थोड़ा ना बोल देंगे, इसको हम क्या करेंगे, अलग अलग घटनाओं के साथ में अलग अलग टाइम पीरियड में बांट देंगे। मान लो जनवरी का मंथ अलग हो गया, फरवरी का अलग हो गया, हर मंथ के हिसाब से हमने क्या किया, टोटल ग्यारह भागों में बांट दिया इसको, ठीक है, ग्यारह पार्ट में विभाजित कर दिया। तो यहाँ पे जर्नलाइजेशन के अंदर में क्या कहता है कि जब हम किसी काल को अनेक कालखंडों में विभाजित करते हैं, तो उसी तरह से हमने एक काल है, टाइम पीरियड है, उसको हमने अनेक कालखंडों में विभाजित किया। अब हम इसके बीच में जो भी घटनाएं घटी हैं उसकी समानताएं, उसकी विषमताएं, उसकी सिमिलरिटी क्या है, डिफरेंस क्या है, उसको हम देखते हैं और उसके बाद एक हम निष्कर्ष पे पहुंचते हैं, तो उसको हम सामान्यीकरण कहते हैं, जर्नलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। मतलब एक घटना को, एक काल पीरियड को, टाइम पीरियड को अनेक टाइम पीरियड में बांटना, आपसी तुलनात्मक अध्ययन करना, ठीक है, समानता क्या है, विषमता क्या है, उसका अध्ययन करना, ठीक है, वही आपका जर्नलाइजेशन कहलाता है, ठीक है। समझ में आता है कि यहाँ पे कहा जाता है कि इतिहास के अध्ययन को रुचिकर बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए सामान्यीकरण का उपयोग किया जाता है। जो हिस्ट्री आज के समय में आप पढ़ रहे हो, जो हिस्ट्री मैं आपको आज ही पढ़ा रहा हूँ, ये रुचिकर रहे, इंटरेस्टिंग रहे, उसको उस तरह से रुचिकर बनाने के लिए सामान्यीकरण का उपयोग किया जाता है, ठीक है। सामान्यीकरण के बिना इतिहास लेखन क्या है, महज कुछ तथ्य और घटनाओं के विषय का बिखरा हुआ प्रस्तुतिकरण बनकर रह जाएगा। जो भी घटना घटी उसके बारे में बस ऐसे ही बोल दिया कि ये हुआ, किस प्रकार से हुआ, क्रमबद्ध तरीका क्या है, ठीक है, किस तरीके से कालखंडों में विभाजित करके उसको सही से समान बताया गया, उसको कंपेयर किया गया, वो सारी चीजें तक नहीं होंगे जब तक सामान्यीकरण का उपयोग नहीं किया जाएगा, प्रॉपर इतिहास नहीं लिखा जा सकता है, ऐसा माना जाता है, ठीक है।
सामान्यीकरण के द्वारा घटनाओं एवं तथ्यों का क्रमबद्ध तरीके से पिरोकर इतिहास का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। मेनली क्रमबद्ध तरीके से मतलब ये घटना पहले घटी, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, उस तरीके के आधार पर आपस में जो उनकी समानता है उसको जांचना, ठीक है। ये नहीं कि पहली घटना के अंदर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में बात कर रहा है और दूसरी घटना के अंदर में अठारह सौ सत्तावन की भारत की क्रांति की बात कर रहा है, तीसरी घंटा घटना के अंदर में चीन और भारत के युद्ध के बारे में बात कर रहा है, तब वो आपस में रिलेट ही नहीं करेगा, ठीक है। ऐसी चीजें जो समानताएं आपस में रखती हों, आपस में डिफरेंसेस हों, उसके बेसिस पे तुलनात्मक अध्ययन के थ्रू भी सामान्यीकरण की बात की जाती है, ठीक है। तुलनात्मक अध्ययन के तौर पे कि दो घटनाओं का आपस में तुलना करना, समझ में आता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस वाले टॉपिक को थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों। और इसके बेसिस ये वाला जो टॉपिक है आपका सामान्यीकरण का, जर्नलाइजेशन का, ये पिछले साल अभी जो आपका पेपर हुआ था अगस्त में 2022 में, उसमें ये आया हुआ भी था, ठीक है। अगले Question paper की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला जो क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहां पे कहा जाता है कि इतिहास के बारे में उत्तर आधुनिकतावादी विचारों की चर्चा कीजिए। अब देखो दो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आते हैं, एक आता है उत्तर आधुनिकतावाद और उत्तर आधुनिकता, ठीक है। आधुनिकतावादी और आधुनिकता। आधुनिकता क्या होता है? जो विकसित समाज है, जो विकसित समाज है, आज का मॉडर्न जो सोसाइटी है, जो समाज है, ठीक है, उसके बारे में बात कर, की जाती है, जहां पर सामाजिक अस्तित्व के बारे में बात की जाती है, किस तरह से लोग अर्थव्यवस्था के ऊपर निर्भर है, उसके बारे में बात की जाती है। तो इतिहास लेखन में उत्तर आधुनिकतावादी, आधुनिकतावादी के अंदर में मेनली क्या होता है कि दोनों के बीच में डिफरेंसेस किस तरह से बने, मतलब एक के कारण से दूसरा है, इसके बारे में यहाँ पे फोकस की जाती है कि किस तरीके से इतिहास लेखन के ऊपर में जोर दिया गया, चीजें चेंजेस हुई। पहले के टाइम में जो इतिहास लेखन था वो किसी और तरीके से लिखा जाता था, धीरे धीरे उसके अंदर परिवर्तन आया, ठीक है। तो यहाँ पे उत्तर आधुनिकतावादी के अंदर में पूंजीवाद का एक विकसित रूप के तौर पे देखा जाता है आधुनिकतावाद को, ठीक है। यहाँ पे जो मेन इतिहासकार आते हैं अर्नाल्ड टाइनबी करके यहाँ पे आते हैं, टाइनबी करके इतिहासकार हैं, जिनके द्वारा ये माना गया है कि उत्तर आधुनिकतावाद के बाद में पहली परिकल्पना की जाती है, ठीक है। और इनकी एक पुस्तक लिखी गई थी अ स्टडी ऑफ हिस्ट्री में, इन्होंने इसके बारे में जिक्र किया। और इसका जो पूरा टाइम पीरियड है, जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का जो टाइम पीरियड था उन्नीस सौ अठारह से लेकर थर्टी नाइन तक का, ठीक है, ये पूरा टाइम पीरियड जो है उत्तर आधुनिकतावादी शब्द का जो यहाँ पे इस टाइम पीरियड के बाद यहाँ पे उत्तर आधुनिकतावादी का शब्द का जिक्र हुआ। इसके अंदर में मेनली ये बात की जाती है कि समकालीन विकसित समाज के अंदर में जो अस्तित्व है समाज का, वो किसी सामाजिक अर्थव्यवस्था के चित्रण के लिए किया जाता है। किस तरह से <coughs> देखो इस क्वेश्चन को थोड़ा कंफ्यूज हो गए होगे आप। जो उत्तर आधुनिकतावादी वर्ड है वो इस टाइम पीरियड के बाद निकला, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम पीरियड था उन्नीस सौ अठारह से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस का जो पूरा टाइम पीरियड रहा, ठीक है, इस टाइम पीरियड के बीच में आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद का जो टाइम पीरियड है, यहाँ पर उत्तर आधुनिकतावादी शब्द निकला। रीजन क्या था कि यहाँ पे बहुत सारी जो इकोनॉमी थी, कंट्री की जो अर्थव्यवस्था थी, वो डिस्ट्रॉय हो गई।
ठीक है, वापस से किस तरह से बना, आधुनिक की ओर किस तरह से बढ़ा, मॉडर्न सोसाइटी की ओर किस तरह से वो बढ़ रहा था, ठीक है, उसके बेसिस पे यहाँ पर उत्तर आधुनिकतावादी शब्द का जन्म हुआ, ठीक है। और जो एक विकसित समकालीन समाज का जो निर्माण किया गया, किस प्रकार से निर्माण हुआ, तो उसको हम इतिहास के बारे में जब उस इस, उसके बारे में पढ़ते हैं तो उसको हम उत्तर आधुनिकतावादी विचार के तौर पर अध्ययन करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। जिसके मेन इतिहासकार के तौर पर देखा जाता है अर्नोल्ड अर्नोल्ड टाइनबी को, ठीक है, अर्नोल्ड टाइनबी करके उनका नाम है, उनको देखा जाता है, जिन्होंने एक पुस्तक लिखी थी स्टडी ऑफ हिस्ट्री, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप इस तरह से डिफाइन करके लिख सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर हम बात करें तो उपनिवेशवादी इतिहास लेखन क्या है। उपनिवेशवादी इतिहास लेखन क्या है, तो देखो, जो जब हम उपनिवेश थे, जब गुलाम थे ब्रिटेन के, ईस्ट इंडिया कंपनी के, ब्रिटेन के, तो उस टाइम पीरियड पे इतिहास किस तरह से लिखा गया उसके बारे में अध्ययन करना उपनिवेशवादी इतिहास लेखन कहलाता है। एक सिंपल से लाइन में बोलूँ तो अब कैसे लिखा गया इसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे भी सेम रोना रोया गया कि भारतीय जो लोग थे उनको इतिहास लेखन के बारे में जानकारी नहीं थी, उनके पास लिखित स्रोत नहीं थे, भारतीयों के पास एक लिखित स्रोत नहीं थे इतिहास लेखन का, ठीक है, जिसके बेसिस पे कुछ बोला जाए भारत के बारे में, ऐसा उन्होंने कहा। साथ साथ में इस बात पे भी जोर दिया गया कि जो भारतीय इतिहास लेखन है वो ज़्यादा विकसित नहीं था, ज़्यादा संपूर्ण नहीं था। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकार आते हैं, जैसे चार्ल चार्ल्स ग्रांट हो गया, इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी ऑर्बिजेशन, ठीक है, ऑर्बिजेशन, ठीक है, on observation on the state of society among the assigned subject of India, ऐसा करके कुछ पुस्तक का नाम था अजीब सा, ठीक है, इसके ऊपर लिखी गई थी। आप एक बार ना नाम इसका जरूर पढ़िएगा, क्योंकि मैंने जो लिखा था वो तो समझ में नहीं आ रहा मुझे, बट आप एक बार नाम जरूर देखिएगा। जो पुस्तक का नाम था आप कमेंट करके बताना क्या नाम था, मैंने ध्यान नहीं दिया है, ठीक है। पुस्तक का नाम कुछ ऐसा ही करके था और उन्नीस सौ सेवनटीन नाइन्टी टू के अंदर में पुस्तक लिखी गई थी चार्ल्स ग्रांट के द्वारा, जिसके अंदर में भारतीय इतिहास के बारे में पहली बार बताया गया। सबसे बड़ी बात क्या है ना कि जितने भी ये ब्रिटिश इतिहासकार आए, ठीक है, उन्होंने कभी भी इंडिया का अध्ययन इंडिया का अध्ययन नहीं किया। इंडिया का अध्ययन करने का मतलब इंडिया के अंदर में कभी ट्रैवल नहीं किया, कभी उस तरीके से वो इंडिया के हर शहर गांव के बारे में नहीं गए, पर उन्होंने भारतीय इतिहास का जिक्र किया, उन्होंने भारत भारत का इतिहास लिखा। आज के समय में भी मैं कई बार जब ये टॉपिक को मैं पढ़ रहा था उपनिवेशवादी इतिहास लेखन का क्वेश्चन नंबर सेवन का टॉपिक, तो मैंने आज के हिसाब से भी कंपेयर किया कि क्या आज के समय में भी ऐसा होता है, तो मुझे ये समझ में आया कि आज के समय में भी 101% ऐसा होता है। कैसे? काफ़ी सारे जो ब्रिटिश या फिर बाहर के जो न्यूज़पेपर हैं आज के टाइम पीरियड में, वो भारत के अंदर में कभी जीवन काल में जो जिस जो भी ऑथर होता है या जो भी पब्लिशर होता है, जो भी एडिटर है, वो कभी भारत के अंदर में आया नहीं है और भारत के बारे में वो न्यूज़ छाप देता है कि भारत के अंदर में ऐसा हुआ, ठीक है। अभी कुछ समय पहले जब मैंने देखा था कृषि आंदोलन चल रहा था, तो कई सारे न्यूज़पेपर के अंदर में उसको लेकर जिक्र हुआ कि वो भारत सरकार ने जो कानून पास किए हैं वो सही नहीं है, ऐसा करके उन्होंने लिख दिया।
जबकि उनको हिंदी में जो बंदे ने जिसने छापा होगा उसको हिंदी में उसको कृषि भी लिखने नहीं आता होगा, और उसने कृषि कानून के बारे में लिख रहा है कि कानून सही था या गलत था। मैं ये नहीं बोल रहा कि गलत था या सही था, ठीक है, मुझे आइडिया नहीं है उस कानून के बारे में, क्योंकि मैं जो चीज़ें जिसके ऊपर जिसके लिए होती हैं उसको समझ में आता है। अगर न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, मुझसे पूछो सही है गलत है, मैं बता सकता हूँ क्योंकि मैं उस चीज़ से जुड़ा हुआ हूँ। पर जो किसान का जो बिल आया था उसके बारे में मुझे आइडिया नहीं, क्योंकि मुझे उस मेरा उससे डायरेक्टली इनडायरेक्टली लेना देना नहीं था उस टाइम पीरियड तक, ठीक है। पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा, पर फिर भी हमें जो बताया जाएगा, जो लिखा गया उसके हिसाब से पता चलेगा। जब उसके ऊपर वर्क करेंगे तब हमें पता चलेगा क्या सही था क्या गलत था, ठीक है। तो इस तरीके से वहाँ पे लिखा गया कि भैया भारत के अंदर में जो कानून आया सरकार उनके ऊपर इम्पोज कर रही है, थोप रही है, ये कानून बिल्कुल गलत है, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं होगा, ये होगा। पर उनके हिसाब से वो चीज़ें ऐसी, जैसे उसी तरह से 370 हटा तो उन्होंने वहीं पे बैठे बैठे बता दिया कि भारत के अंदर में ये चीज़ें हो रही हैं। सी ए ए जैसी चीज़ें जब आने के लिए हुई भारत के अंदर में तो भी वहाँ से ही बोल दिया गया। तो ये चीज़ें, तो ये ऐसा कॉन्सेप्ट बनाया गया उपनिवेश। वापस आते हैं अपने टॉपिक, हम भटक गए थे टॉपिक से। उपनिवेशवादी इतिहास लेखन है क्या? तो उपनिवेश काल के अंदर में जो भी इतिहासकार हुए उनके द्वारा जो इतिहास लिखा गया भारत के बारे में, तो उसको हम उपनिवेशवादी इतिहास लेखन के तौर पर देखते हैं, जिसके अंदर में प्रमुख तौर पर हम देखते हैं चार्ल्स ग्रांट का नाम आता है, ठीक है। चार्ल्स ग्रांट के द्वारा उन्नीस अठारहवीं शताब्दी के अंदर में भारतीय इतिहास का अध्ययन किया गया और उसके बेसिस पे लिखा गया। इन्होंने भारत के विषय में लिखा, ठीक है। उन्होंने भारत के जो मतलब आत्मविश्वास, घमंड जो था उसके बारे में यहाँ पे लिखने दिखाया कि जो भारतीय लोग थे किस प्रकार के लोग थे उसके बारे में लिखा। और भी कई सारे जो अलग अलग इतिहासकार रहे ब्रिटेन के, ठीक है, जैसे जेम्स मिल हो और भी इतिहासकार रहे, उन्होंने एक ही विषय को उठाया और हर बार अलग अलग तरीके से उसको डिफाइन करने की कोशिश करी। और ज़्यादातर इसमें से इतिहासकार ऐसे थे, ठीक है, जिनका कॉलेज और स्कूल्स में उनके कॉन्सेप्ट्स को पढ़ाया गया, भारत के भी और बाहर भी। और साथ साथ में ये भी देखा गया कि उनका किसी भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली भारत से कोई संबंध था ही नहीं, ठीक है, फिर भी उन्होंने भारतीय इतिहास के बारे में लिखा और उसको डिफाइन किया। तो बस आपको इस क्वेश्चन के अंदर में कई सारे इतिहासकारों के नाम बताने हैं और ये वाला क्वेश्चन मैंने अलग से भी करवा रखा है, तो वीडियो वहाँ पर देख लेना जिससे आपको समझ में आएगा। एक मैं आपको अपनी दिल की बात बताऊँ, फीलिंग की बात बताऊँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बट मुझे ऑलमोस्ट लास्ट फिफ्टीन डेज के अंदर में ढाई सौ से ज़्यादा कमेंट्स आए हैं, मैसेज आए हैं मेरे व्हाट्सअप पे, मेरे पर्सनल मैसेज में कि सर ये जो वीडियो है mhi 03 का, इसको ज़रूर बनाएं, जल्दी से जल्दी बनाएं, एग्ज़ाम है आपका दिसंबर में, ठीक है। और मैं फिट नहीं हूँ कि मैं आपको वीडियो करवा सकूँ, ठीक है। आजकल ऐसी पॉल्यूशन है, एलर्जी हो रखा है गले के अंदर में, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बोलने में और नॉन स्टॉप बोलना, ठीक है। तो नॉन स्टॉप क्योंकि एक कट में बनाना होता है वीडियो और बार बार काट के बनाना वो उतना एडिट वाला कुछ स्किल है नहीं, ठीक है। तो एक कट में बनाना होता है और ऑफलाइन पढ़ाना अलग है, ऑनलाइन पढ़ाना बहुत ज़्यादा अलग हो जाता है। वन कट में पढ़ाने के अंदर में कई बार रीटेक लेना पड़ता है और रीटेक मतलब वापस से स्टार्ट करो, स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच, ठीक है, ये दिक्कत रहती है। तो अगर हम इतना मेहनत कर रहे हैं दोस्तों और उसका बेनिफिट आपको ना मिले तो बेकार है।
अगर मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ किस तरीके से ऐसे लिखना है, तो उसको थोड़ा सा आपको वर्क भी करना पड़ेगा, आपको बुक को भी खोलना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा, आपको समझ में आएगा कि ये चीज़ें ऐसी थी, यहाँ पे ये मैंने बताया है, और उसके बेसिस पे आप लिख पाओगे। आपको मैं समझा दूंगा कि हाँ ये चीज़ें ऐसी थी, आपके माइंड में वो चीज़ें सेट हो जाएंगी, ठीक है, जिससे आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली हमें ये बताना है उपनिवेशवाद के अंदर में कौन कौन से इतिहासकार आए, जैसे चार्ल्स ग्रांट हो गया, जेम्स मिल हो गया, कई सारे जो ब्रिटिश अधिकारी थे उनके द्वारा लिखा गया, तो वो अधिकारियों के नाम, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकों के नाम, उनका टाइम पीरियड क्या, उन्होंने वर्णन किया, उसके बारे में डिफाइन करो कि नंबर अच्छा मिल जाता है, कहीं नहीं जाता आपका नंबर। अगले क्वेश्चन अगले क्वेश्चन की बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर एट, जिसमें आता है सबाल्टर्न अध्ययन से आप क्या समझते हैं। अभी मैंने आपको बताया था पीछे क्वेश्चन पेपर के पेपर के अंदर में सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, तो वो आप यहाँ से वहां से डिफाइन कर सकते हो। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन आता है भारतीय पुनर्जागरण के बारे में बताइए। ये वाला क्वेश्चन भी अभी हमने पीछे पढ़ा था पुनर्जागरण के बारे में, जहां पे मैंने बताया था राजा राम मोहन राय के बारे में कि किस तरह से उन्होंने अलग अलग कुरीतियां थी। पुनर्जागरण होता क्या है, तो मतलब कुरीतियों को, अंधकार को, कुरीतियों को हटाना, ठीक है, जो अंधविश्वास है उसके लिए लड़ना, ये यहाँ पे मेनली हम इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अपना आपका जो अगला क्वेश्चन पर आता है दिसंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर आता है। इसके अंदर में हम बात करें मेनली तो यहाँ पे सामान्यीकरण क्या है। अभी हमने जर्नलाइजेशन के बारे में बात किया था, ठीक है, सामान्यीकरण जर्नलाइजेशन के बारे में बात किया, तो यहाँ पे पीछे ये वाला क्वेश्चन हमने पढ़ लिया है, तो वो आप पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। एक लाइन में अगर इसको हम डिफाइन करें कि डेफिनेशन क्या है सामान्यीकरण का, तो यहाँ पे क्या कहा जाता है कि जब हम किसी कालखंड को, ठीक है, अनेक कालखंडों में विभाजित करते हैं, कोई भी एक टाइम पीरियड हमने लिया, उसको हमने अनेक टाइम पीरियड के अंदर में डिफाइन कर, बांट दिया, डिवाइड कर दिया, और हर एक टाइम पीरियड का मान लो एक दो तीन चार ऐसे करके हमने इसको अलग अलग चार टाइम पीरियड में बांटा, और हर एक टाइम पीरियड का आपस में हम कंपेयर करते हैं, उसकी समानताओं को देखते हैं, उसकी विषमताओं को देखते हैं कि क्या सिमिलरिटीज है, क्या डिफरेंसेस है। उसके बेसिस पे जब हम जो निष्कर्ष पे पहुंचते हैं, जिस चीज़ को हम देखते हैं, जो हमें मिलता है एंड ऑफ द रिजल्ट, उसी को हम सामान्यीकरण बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो इसका जो क्वेश्चन का आंसर है पीछे करवा चुका हूं, तो एक बार वहां से देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। यूनानी और रोमन परंपराओं के इतिहास लेखन का उद्देश्य पर टिप्पणी लिखिए, क्या उद्देश्य है, किस तरीके से लिखा गया, ठीक है। इसका जो हमारा आंसर है वो पहले ही क्वेश्चन के अंदर मैंने करवाया था वीडियो के, ठीक है, जहां पे इतिहास शब्द बना किससे, तो हिस्टोरिका वर्ड से बना, जो यूनानी भाषा का शब्द है, ठीक है। और उसका मतलब क्या होता है हिस्टोरिका का, था पूछताछ करना, जांच पड़ताल करना, ठीक है। और यूनानी भाषा हिस्ट्री के जो जनक हैं, यूनानी इतिहासकार हेरोडोटस से बना है, ठीक है। और हेरोडोटस ने हिस्टोरिका नामक पुस्तक लिखी थी, ठीक है, उसके बेसिस पे यूनानी का हम बताते हैं, और रोमन का लीवी और भी कई तरह के जो इतिहासकार थे उनके द्वारा हम बताते हैं।
तो उसका हमने पहले क्वेश्चन के अंदर में कर लिया था, तो वहां से आप इस क्वेश्चन का आंसर देख सकते हो। अगला जो क्वेश्चन आता है यहाँ पे, परंपरागत चीनी इतिहास लेखन के बारे में बात की जाती है कि किस तरह से चीनी इतिहास लेखन लिखा गया। देखो चीनी इतिहास लेखन की अगर हम बात करते हैं तो ये क्वेश्चन कुछ खास है नहीं, बट फिर भी पांच साल के अंदर में दो या तीन बार रिपीट होता है, ठीक है। पहली चीज ये। दूसरी चीज हम बात करते हैं चीनी इतिहास लेखन के बारे में कोई संपूर्ण जानकारी नहीं है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से जानकारी नहीं मिलता है, पर जो भी यात्रा वृत्तांत रहे, जो भी यात्री चीन के अंदर में गए, ठीक है, या फिर जो भी जानकारी मिलती है वो किस प्रकार की थी, तो इतिहास लेखन के अंदर में वो मानव को केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया, ठीक है, मानव को केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया, ठीक है। घटनाओं का अध्ययन किया गया, जो भी घटना हुई उसका अध्ययन किया गया, विस्तृत रूप से उसका स्टडी किया गया, इनका बेसिस ये चीजें थी, ठीक है। घटनाओं के कारण कार्य को जानने की कोशिश की गई कि क्या कारण है, क्या कारण है, क्या उसके आधार पर बेसिस किया गया, ठीक है। सामान्यकरण का उपयोग भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, वस्तुकरण सामान्यकरण का उपयोग भी इसके अंदर में देखने के लिए मिलता है। तो इसके बेसिस पे चीनी इतिहास लेखन की प्रमुख विशेषताओं को आप बताओगे कि किस तरह से उनकी विशेषताएं थी, ठीक है। जो आपका बुक है वहां पे आप इसका आंसर मिलेगा, थोड़ा सा आपको पढ़ना पड़ेगा तब आपको बेसिस पे इसका आंसर पता चलेगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर बढ़ते हैं। तो मौखिक इतिहास लेखन से हम क्या समझते हैं? देखो कोई किस्सा कहानी मेरी नानी ने सुनाया, मेरी दादी ने सुनाया कि ऐसा एक राजा था, ए, उस राजा ने ऐसे किया, उस राजा की दो पत्नियां थी, उसकी पत्नी के इतने बच्चे हुए, उसने यहाँ पे ये लड़ाई लड़ी। तो ये क्या है, मौखिक आधार पर इतिहास के बारे में जानकारी जुटाना। आप किसी मंदिर में जाते हो तो वहाँ पे मंदिर के बारे में हमें जानकारी मिलती है। वैष्णो देवी में पीछे गया हुआ था, वैष्णो देवी से जब मैं वापस उतरा तो हम वहाँ से जा रहे थे ऐसी मानसर लेक के लिए। कुछ समय पहले मैं वैष्णो देवी गया हुआ था, तो वहाँ से जब मैं वापस घूमने के लिए हम निकले तो मानसर लेक के लिए हमें किसी ने बोला कि वहाँ पे आपको जाना चाहिए, अच्छा जगह है। तो मानसर लेक के लिए जा रहे थे तो एक बीच में आर्मी कैंट पड़ता है जम्मू कश्मीर के अंदर में ही, ठीक है, आर्मी कैंट पड़ता है। तो उस आर्मी कैंट के पास हमारी जो व्हीकल थी उसको रोका गया, गाड़ी को रोका गया, ट्रैवलर को। और उस ट्रैवलर वाले ने बोला कि इस आर्मी कैंट के अंदर में जाओ, जहाँ पे फ़ोन बैग ये सब अलाउ नहीं था, क्योंकि आर्मी कैंट था, पूरा आर्मी का वो था, कंट्रोल के अंदर में था। तो उसने हमारे ट्रैवलर वाले ने बोला कि आप वहाँ पे जाओ, वहाँ पे एक मंदिर है, उसका दर्शन करो, बहुत अच्छा मंदिर है, मज़ा आ जाएगा आपको। तो उस मंदिर का नाम क्या था? नाभा देवी, ठीक है, नाभा देवी, ठीक है। अब नाभा देवी क्या था, तो जो आ, माता पार्वती थी, ठीक है, शिव जी की जो वाइफ थी माता पार्वती, ठीक है, माता सती, ठीक है, उनका जब मतलब वो यज्ञ में जब कूद जाती है, मैं स्टोरी नहीं बता रहा, बस थोड़ा सा आपको हिंट, ठीक है, यज्ञ में कूद जाती हैं तो वो जल जाती हैं। उसके बाद ना जो शिव जी होते हैं उनके पूरी जली हुई बॉडी को लेकर पूरे ब्रह्मांड में तांडव कर रहे होते हैं, ठीक है। तो सबको डर रहता है कि कहीं पूरे सृष्टि का विनाश ना कर दें। तो जो विष्णु भगवान होते हैं वो क्या करते हैं, ना, नारायण जी वो अपने सुदर्शन चक्र से जो माता सती हैं उनके कई सारे टुकड़े कर देते हैं। ऑलमोस्ट माना जाता है अलग अलग जगह अलग अलग नंबर है, इक्यावन इक्यावन टुकड़े करते हैं और अलग अलग जगह वो अलग अलग जगह गिरते हैं, तो उसी को शक्तिपीठ के तौर पे जाना जाता है। तो जिस मंदिर में मैं गया हुआ था वहाँ पे नाभि, उनका जो नाभि पेट का हिस्सा होता है नाभ, ठीक है, तो वो, वो गिरा हुआ था, तो उसको नाभा देवी के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। तो भारत के अंदर में कई सारी देवियां हैं जिन शक्तिपीठ है जिसके अंदर में ये। अब ये क्या है, स्टोरी क्या है, ये मुझे कंठस्थ याद है, जो मैंने आपको सुनाया आपने सुना, ये क्या है, मौखिक आधार पर इतिहास मैंने आपको ट्रांसफर किया, ठीक है। ये मतलब एक तो कहाँ, मतलब ये मान लो ये तो हमारी धारणा है, ठीक है, धार्मिक धारणाएं हैं, ठीक है। मेनली इसी तरह से जो भी राजा रानियों की जो हिस्ट्री हुई, कोई घटना हुआ, इवेंट हुआ, उसके बारे में जब हम इस तरह से बताते हैं तो उसको हम मौखिक इतिहास के तौर पर देखते हैं। मौखिक इतिहास, सूक्ष्म इतिहास, ठीक है, ये सारे आपस में मिलते जुलते ऑलमोस्ट हैंगे, ठीक है, समझ में आता है। अगला हमारा जो यहाँ पे <clears throat> आता है क्वेश्चन, अब्दुल फजल की संदर्भ में अकबर के राज्यकाल में इंडो फारसी इतिहास लेखन के बारे में जानकारी दीजिए। अब देखो, पहले यहाँ पे एक क्वेश्चन आया था सल्तनत काल का, ठीक है, सल्तनत काल के बारे में क्वेश्चन आया था, तो सल्तनत काल का जो आंसर था वो अलग था। अब यहाँ पे मुगल काल के बारे में आ रहा है क्योंकि अकबर के बारे में जिक्र किया जा रहा है, अब्दुल फजल के बारे में जिक्र किया जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे इसके बारे में बात किया जा रहा है। अब देखो, जब हम इसके बारे में बात करते हैं कि इंडो फारसी इतिहास लेखन के बारे में जानकारी दीजिए अकबर काल के, तो अकबर काल का जब आप देखोगे मुगल टाइम पीरियड का जो शुरुआत है, जितने भी राजा हुए मुगल काल में, जो अकबर का बाप, अकबर के बाप का बाप, ठीक है, सभी के थ्रू ये किया गया कि उन्होंने इतिहासकारों को अपॉइंट किया, ठीक है, उनको सरकारी पद दिया गया, ठीक है, सरकारी संरक्षण दिया गया, उनसे अपने बारे में इतिहास के पन्नों पर लिखवाया गया, ठीक है, उन्होंने अपने जो पूरा था ना बायोग्राफी, ठीक है, उन्होंने लिखवाया उनसे, ठीक है। कुछ जो राजा थे वो खुद भी जानते थे, लेखन कला जानते थे, वो अवगत थे, तो उन्होंने खुद भी लिखा, ठीक है, साथ साथ में लेखकों के थ्रू भी लिखवाया। जैसे अकबर की बात करूं तो अब्दुल फजल द्वारा अकबरनामा लिखा गया, आईने अकबरी लिखी गई, ठीक है, जिसके अंदर में पूरा अकबर काल के राज्य काल के बारे में जानकारी दी गई, ठीक है। तो इसी तरह से मुगल काल के जितने भी राजा हुए, चाहे हुमायूं हो, बाबर हो, ठीक है, शाहजहां हो, ठीक है, औरंगजेब हो, सभी के टाइम पीरियड के अंदर में अलग अलग घटनाएं को कवर करने के लिए अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा उन्होंने अपॉइंट किया, उसके थ्रू लिखी गई, ठीक है। तो अकबर काल का जो प्रमुख जो पुस्तक देखने के लिए मिलता है वो अकबरनामा, बाबरनामा, ठीक है, आईने अकबरी, ये सारी चीजें देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो इसको आप डिफाइन कर सकते हो उसके बेसिस पे किस तरह से इतिहास लेखन था, इंडो फारसी क्या था। तो इंडो फारसी में अलग अलग भाषाओं में लिखा गया, तो उसके बेसिस पे क्या लिखने का तरीका क्या था वो थोड़ा सा आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा, मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। अगले Question paper की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो जो अगला क्वेश्चन है, उपनिवेशवादी इतिहास लेखन के प्रमुख विशेषताओं की चर्चा की। ये जो मैंने अभी पीछे बताया था ये वाला क्वेश्चन कि किस तरह से अंग्रेजी जो हम गुलाम थे जिस टाइम पीरियड में, उस टाइम पीरियड में किस तरह से इतिहास लिखा गया, तो चार्ल्स ग्रांट हो गया, जेम्स मिल हो गया, इन्होंने किस तरह से इतिहास का वर्णन किया उसके बारे में आपको बताना है। किसका इतिहास, तो भारतीय इतिहास के बारे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भारतीय राष्ट्रवाद पर मार्क्सवादी इतिहास लेखन की विचारधारा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन भी मैं आपको बता चुका हूँ पीछे Question paper के अंदर में, तो आप वहां से देख सकते हो। देखो तो नॉर्मली इसके अंदर में क्या पूछा जा रहा था, भारतीय राष्ट्रवाद, जो भारतीय राष्ट्रवाद का कॉन्सेप्ट था वहां पे मार्क्सवादी विचार इतिहासकारों ने किस तरह से उसको लिखा, ठीक है, किस तरह से उसको डिफाइन किया, वो आपको यहाँ पे बस सिंपल सा बताना है। साथ साथ में यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर एट, सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, सबाल्टर्न अध्ययन का निम्न वर्गीय इतिहास, ठीक है, निम्न वर्गीय अध्ययन, ठीक है, रंजीत गुहा के वाला क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं, तो ये भी आप वहां से देख सकते हो। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मार्क्सवादी विचारधारा वाला क्वेश्चन भी हमने पीछे करा है, तो वहां से आप इसको कर सकते हो। दोस्तों एक चीज यहां से आपको याद रखना है कि ज्यादातर जो क्वेश्चन है अब यहां से रिपीट होने वाले हैं, जिसको मैं करवाऊंगा नहीं सॉल्व, आपको खुद पीछे जाकर देखना पड़ेगा। और बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं इसके अंदर में जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जैसे सबाल्टर्न अध्ययन हो गया, सम्मानीकरण हो गया, वस्तुकरण हो गया, ये सारे क्वेश्चंस के अलग पर्टिकुलर एक एक सिंगल वीडियो आपको मिल जाएंगे mhi 03 के प्लेलिस्ट के अंदर में। डिस्क्रिप्शन में भी उसका प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहां से भी देख सकते हो, नहीं तो चैनल पे जाओ डायरेक्टली प्लेलिस्ट के लिंक देखो, वहां से mhi 03 का जब प्लेलिस्ट देखोगे तो काफी सारे वीडियोस आपको मिलेंगे जो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहेंगी, ठीक है। तो उन वीडियोस से भी आपको बेनिफिट होगा, तो उन वीडियो को भी जरूर देखें एक बार, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के वीडियो है जो mhi 03 के Exam के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगले Question paper की ओर बढ़ते हैं। अगला Question paper की हम बात करें तो जून 2018 का Question paper है। इसके अंदर में mhi 03 same question है, 100 नंबर का पेपर है, 3 घंटे के अंदर में करना है, 500 वर्ड के अंदर में आंसर लिखना है, 5 क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे पहला क्वेश्चन आता है वस्तुपरकता क्या है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। वस्तुपरकता की जब हम बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक ये भी है, ठीक है। वस्तुपरकता है क्या, तो कहा जाता है कि जब अतीत के किसी घटना को इतिहासकार द्वारा यथार्थ रूप में प्रस्तुत किया जाता है, जिस तरह से घटा कोई घटना उसी तरीके से उसे प्रस्तुत किया गया, ठीक है, और उसे वर्णन किया जाता है, तो उसको हम वस्तुपरकता के श्रेणी में डालते हैं। कोई भी घटना घटा, ठीक है, जिस तरीके से घटा उसी तरीके से उसने बताया, ठीक है, और बताने के साथ साथ में उसका पूरी तरीके से वर्णन किया, और उस वर्णन को हम, जो वर्णन करने का तरीका था, वर्णन को हम वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं। वस्तुपरकता से भी ध्यान, मतलब वस्तुपरकता करते समय इस बात का ध्यान रखा जाता है कि तथ्यों का किस, मतलब जब हम किसी भी टॉपिक का स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, उसका इतिहास लेखन कर रहे हैं, तो उसको करते समय हम इस बात का ध्यान रखते हैं कि जो भी तथ्यों का उपयोग किया गया है तो उसका तथ्यों का उपयोग किस तरह से किया जा रहा है, क्रमबद्ध तरीका है या नहीं है, तथ्यों का उस घटना से संबंध है या नहीं है, तो वस्तुपरकता के अंदर में इसकी बात की जाती है। वस्तु <coughs> सॉरी, वस्तुपरकता करते समय इतिहासकार को निष्पक्ष रहने की सलाह दी जाती है, ठीक है। वो अपनी मर्जी से किसी भी धारणाओं को, ठीक है, सत्य और विश्वास के आधार पर नहीं लिख सकता, इसके बारे में बात की जाती है, ठीक है। यहाँ पे जो मेनली इतिहासकार देखे जाते हैं वस्तुपरकता के, पीटर नेविक जैसे इतिहासकार माने जाते हैं, ठीक है, जिन्होंने मतलब ये वस्तुपरकता करते समय उन्होंने पीटर नेविक जैसे जो इतिहासकार उन्होंने सलाह दिया, ठीक है। सलाह क्या देते हैं कि इतिहासकारों को एक तटस्थ और निष्पक्ष की भूमिका में रहना चाहिए किसी भी घटना का अध्ययन करते समय, ठीक है। वो एक वकील के भांति उसको नहीं रहना चाहिए। वकील क्या होता है, वो अपना जिस पक्ष से उसको पैसे मिल रहे हैं उस पक्ष के लिए वो लड़ता है, चाहे वो सही हो चाहे गलत हो। आप देखोगे कई सारे वकील ऐसे होंगे, कई सारे आप केसेस आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे, क्या आपको पता है, पूरे समाज को, सोसाइटी को पता है कि ये बंदा गलत है, ठीक है, इस बंदे ने जुर्म किया है, पर फिर भी वो वकील उसको बचाने की कोशिश कर रहा होता है, जज के सामने जा रहा होता है, कहता है कि मेरा क्लाइंट है, ये ऐसे नहीं किया इसने, वो मानने के लिए तैयार नहीं है। ये चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे पीटर नेविक द्वारा ये कहा गया कि एक इतिहासकार को तटस्थ रहना चाहिए, जो दूर दूर से देखे चीज़ों को किस तरह से घटित हुई है, निष्पक्ष, जहाँ पे वो भेदभाव ना करे। साथ साथ में वो एक न्यायाधीश के भांति रहे, जज के भांति रहे, जो किसी से लेना देना नहीं कि मेरा कौन सा बेटा कौन सी बहू, ठीक है, जो है सबको समान अधिकार दे से वो करे, ना कि वकील के भांति किसी पक्ष में जाकर उसको करना चाहिए। प्रचार प्रचार की भूमिका नहीं करनी चाहिए, ठीक है। जो वकील क्या होता है, प्रचारक की भूमिका करते हैं कि भैया ये ऐसे नहीं ऐसे हुआ था, ठीक है, तो ये नहीं करना चाहिए, ये यहाँ पे कहा गया। वस्तुपरकता का सिंपल सा डेफिनेशन ये बनता है कि जब हम किसी अतीत की घटना को यथार्थ रूप में प्रस्तुत करते हैं और ऐसे वर्णन को हम वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं, जिस जो घटा जिस तरीके से हमने बताया वही आपका वस्तुपरकता कहलाता है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो इसका अलग से एक मैंने टॉपिक करवा रखा है, वहां पे आप जाके देख सकते हो, समझ में आएगा, ठीक है। प्रस्तुति और चरित्र पर टिप्पणी लिखिए, ये टॉपिक को मैं अवॉइड करूंगा क्योंकि सच कहूं तो मैंने इसका थोड़ा ध्यान नहीं दिया था, ये टॉपिक गलती से छूट गया था, ठीक है। किसी और वीडियो में टॉपिक कवर करवा दूंगा, बट नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। तीसरा अगर हम टॉपिक देखते हैं प्रत्यक्षवादी इतिहास लेखन का, तो रानकेवादी का जो आपका प्रत्यक्षवादी था, ठीक है, जिसको हम पॉजिटिव फिलोसफी के तौर पे भी बोलते हैं, वो वाला क्वेश्चन हमने करवा चुका हूँ, तो वो देख सकते हैं यहाँ से। सूक्ष्म इतिहास क्या है, ये वाला टॉपिक भी हम कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इतिहास लेखन के अनाल स्कूल क्या है, अनाल स्कूल का टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अनाल स्कूल है क्या, तो अनाल स्कूल एक ना समूह है, लेखकों का समूह है, जहाँ पर अलग अलग तरह से जो मतलब इतिहासकार रहे, ठीक है, वो एक स्कूल के अंदर में उनकी विचारधारा के ऊपर में, ठीक है, जो जो विचारधारा थी उसके बेसिस पे अनाल स्कूल बनता है, ठीक है। क्या था इसके अंदर में, अनाल स्कूल है क्या, अगर आप इसके बारे में बात करोगे तो अनाल स्कूल, कैम्ब्रिज स्कूल, ये दो अलग अलग विचारधारा आती हैं, ठीक है, दोनों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। अगर अनाल स्कूल की हम बात करें मेनली, तो यहाँ पे जो इतिहासकार थे उन्होंने <coughs> अनाल स्कूल है क्या, ठीक है, तो अनाल स्कूल एक इतिहासकारों के समूह है, ठीक है, जिन्होंने कुछ चीज़ें लिखी, इतिहास के बारे में लिखा कि किस तरह से कॉन्सेप्ट है, लोगों का, लोगों की मान्यता क्या है, किस तरह से, मतलब एक हिस्ट्री को स्टडी करने का अलग तरीका, नया कॉन्सेप्ट उन्होंने सामने लेकर आए लोगों के, ठीक है। तो यहाँ पे अनाल स्कूल के बारे में हम ये बात करते हैं। सॉरी दोस्तों, ठीक है, थोड़ा सा अनाल स्कूल का जो टॉपिक है आपको MA History के जो मैंने प्लेलिस्ट बताया उसके अंदर में आपको मिल जाएगा। नॉर्मली इसके अंदर में होता क्या है, तो एक अनाल स्कूल करके एक इतिहासकारों का समूह है जिन्होंने अलग अलग टॉपिक पे अलग अलग चीज़ों के ऊपर में कमेंट किया, टिप्पणी करी, उसके ऊपर में पुस्तकें पब्लिश करी और उसके बारे में हम जिक्र करते हैं। जो इतिहास लेखन का पुराना तरीका है उससे हटकर उन्होंने प्रस्तुत किया चीज़ों को, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है, जिसको हम अनाल स्कूल कहते हैं। सेम इसी तरीके से एक और आएगा आपका कॉन्सेप्ट जहाँ पे कैम्ब्रिज स्कूल करके आएगा। कैम्ब्रिज स्कूल की धारणा को बताइए। कैम्ब्रिज स्कूल की जो धारणा है जहाँ पे पूंजीवाद, जो मतलब पूंजीवाद कह रहा हूँ सॉरी, उपनिवेशवाद की जो विचारधारा है उसको सत्य दिखाने की कोशिश की कि ये वाली जो चीज़ें हैं वो सही है, ठीक है। तो यहाँ पे अनाल स्कूल के अंदर में उसके अपोजिट वर्क करते हुए दिखाया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो जो अगला टॉपिक है यहाँ पे आता है भारतीय इतिहास पर राष्ट्रवादी दृष्टिकोण के मूल विचारों पर टिप्पणी कीजिए। जो भारतीय इतिहास है राष्ट्रवादी विचारक, तो किस तरह से भारतीय के राष्ट्रवादी विचारक अलग अलग इतिहासकार आए उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। भारतीय इतिहास लेखन के बारे में कि कौन कौन से राष्ट्रवादी विचारकों ने क्या विचारक, उनकी विचारधारा थी, जैसे राजा राम मोहन राय, ठीक है, ये तो आपके पुनर्जागरण के नेता सब रहते हैं। पर जो राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी नेताओं सब की बात करोगे, जैसे <clears throat> तीन चार जो भी आपके स्वतंत्रता सेनानी है ना, किसी को भी उठा लो, ठीक है, जो आज़ादी के लिए शहीद हुए, ठीक है, उनको उठा लो, वो सारे राष्ट्रवादी विचारक के तौर पे जाने जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आता है भारत के आर्थिक इतिहास के बारे में विभिन्न लेखन के स्रोत क्या है, ठीक है, लेखन की विश्लेषता क्या है, कौन कौन से इतिहास के थ्रू हमें भारत के आर्थिक इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली ब्रिटिश काल के बारे में बताओगे, और पूरा ब्रिटिश काल का जो टाइम पीरियड है उसको हम डिफाइन करेंगे। उपनिवेश काल वाला जो क्वेश्चन था उसी को आपको यहाँ पे डिफाइन करते हुए आपको यहाँ पे आंसर लिखना है, ठीक है। थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया, बाकी आंसर सेम ही आने वाला है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन आपका यहाँ पे इतिहास लेखन के उत्तर आधुनिकता का प्रभाव की विवेचना कीजिए, जहां पर मैंने बात किया था उत्तर आधुनिकता वर्ड क्या है, तो जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद का जो टाइम पीरियड है और सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड से पहले जो अर्थव्यवस्था पूरी तरह से नष्ट हो गई थी, तो उसके बाद में जो उत्तर आधुनिकता वर्ड का निर्माण हुआ और किस तरह से मॉडर्न सोसाइटी का वापस से स्टार्ट हो रहा था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में, इस उम्मीद के साथ में कि दोबारा कभी वॉर जैसी स्थिति नहीं बनेगी, तो यहाँ पे उत्तर आधुनिकता वर्ड यहाँ पे बात की जाती है उससे, ठीक है।
यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है, भारतीय पुनर्जागरण के परस्पर विरोधी दृष्टिकोण। भारतीय पुनर्जागरण वाला क्वेश्चन ऊपर भी करवा चुका हूं मैं, ठीक है, तो वहां से आप देखकर इसका आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों यहीं तक था इस वीडियो के अंदर में, और भी कई सारे इसके अंदर में क्वेश्चंस पेपर है, ठीक है। जैसे मैंने तो नॉर्मली अभी आपको आधा ही Question paper करवाया है, अगर और आगे Question paper का देखोगे तो दिसंबर 2018 का Question paper है, पर ज़्यादातर Question paper के अंदर में ऑलमोस्ट क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं। जैसे यहाँ पे सामान्यकरण का क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, सामान्यकरण जनरलाइजेशन क्या है, भारतीय इतिहास लेखन की परंपरा क्या है, प्राचीन इतिहास का जिसके अंदर में ग्रंथों की हम बात करते हैं, प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण, ठीक है, पॉजिटिव फिलोसफी का क्वेश्चन यहाँ पे आता है, मुगल काल का जिसमें अकबरनामा, बाबरनामा, ठीक है, आईने अकबरी जो अब्दुल फजल द्वारा लिखी गई, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। अगले Question paper यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखोगे यहाँ पे तो सेम इसी तरह से उपनिवेशवादी इतिहास लेखन क्या था, किस तरह से जेम्स मिल चार्ल्स ग्रांट के द्वारा लिखा गया उसके बारे में बात करा जाएगा। भारतीय इतिहास लेखन के संबंध में जनोन्मुखी इतिहास क्या है इसके बारे में आता है। जनोन्मुखी होता क्या है, सबसे पहले अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो जनोन्मुखी कहते हैं किसे, तो आम जनता को केंद्र बिंदु बनाकर जो इतिहास लिखा जाता है तो उसे जनोन्मुखी इतिहास कहते हैं, ठीक है, जहाँ पे आम जनता को फोकस में रखकर लिखा जाता है तो उसे जनोन्मुखी इतिहास के तौर पर बोला जाता है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे इतिहास लेखन के संदर्भ में उत्तर आधुनिकतावाद क्या है वो मैंने अभी आपको करवाया था, जहाँ पे हम कहा जाता है आधुनिकता के दर्शन के बाद इसके बीच में उत्पन्न हुआ, ठीक है, मतलब सिंपल सा उत्तर आधुनिकतावाद के अंदर में पूंजीवादी का एक विकसित रूप के तौर पे दिखाया गया कि किस तरीके से उन्नीस सौ उनचालीस के बाद में, ठीक है, 1939 के बाद में, 1918 से, सॉरी 1918 से उन्नीस सौ उनचालीस का जो टाइम पीरियड है उसके बेसिस पे उत्तर आधुनिकतावाद का आंसर देना होता है, ठीक है, किस तरह से उत्तर आधुनिकतावाद का जन्म हुआ वहां पे इसको सोर्स बनाकर यहाँ पे लिखना होता है, ठीक है। यहाँ पे भारत में महिलावादी इतिहास लेखन की टिप्पणी कीजिए, ठीक है, यहाँ पे इसके बारे में बताना है महिलावादी इतिहास लेखन क्या है, जहाँ पे महिलाओं को केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया, ठीक है, महिलाओं को केंद्र बिंदु मानकर लिखा गया, किस तरीके से किस तरह से चला महिला इतिहास लेखन क्या रहा, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह सकता है, कई बार वुमेन्स को ऑलमोस्ट क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं एग्जाम के अंदर में, ठीक है, पर इसके अंदर में कुछ खास आपको लिखा हुआ आपके बुक में नहीं मिलेगा, पर फिर भी आप इसको पढ़िएगा जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया रहे और कभी एग्जाम में पूछा जाए तो आप बता सको उसका आंसर, ठीक है, समझ में आता है। अगला Question paper क्या आप देखोगे तो यहाँ पे आपका जो अगला Question paper है तो जून 2019 का Question paper है अगला, ठीक है, इसके अंदर में भी सेम ही क्वेश्चन है, कुछ खास यहाँ पे क्वेश्चन मिलता नहीं है, ऑलमोस्ट सारे Question paper सेम ही है। इतिहास लेखन की रानकेवादी परंपरा क्या है, लियोफोर्ड रानके का अनाल स्कूल के संस्थापक कौन थे, यहाँ पे आपको बताना है अनाल स्कूल क्या है, वस्तु परखता क्या है जिसको मैं मैंने बताया था आपको, ठीक है। मार्क्सवादी इतिहासकार कारों के नाम बताइए, जो इतिहासकारों अलग अलग इतिहासकारों के नाम बताने हैं आपको यहाँ पर, उनकी विचारधारा क्या है वो आपको डिफाइन करना है, ठीक है। ऑलमोस्ट जो भी यहाँ पे टॉपिक्स है ना सारे करवाए हुए हैं, ठीक है, अब यहाँ पे आप आराम से कर सकते हो। साबल्टन अध्ययन क्या है, औपनिवेशिक भारत का इतिहास लेखन अभी पीछे आया था, ठीक है, भारतीय राष्ट्रवाद पर कैम्ब्रिज स्कूल, तो जितने भी चीजें हैं ना ये सारे ऑलमोस्ट है। कैम्ब्रिज स्कूल वाले के अंदर में क्या आता है, जहाँ पे हम ईस्ट इंडिया कंपनी के जो भी वर्क थे उसको हम यहाँ पे सही दिखाते हैं, उपनिवेशवाद को सही दिखाते हैं, ठीक है, उपनिवेशीकरण को हम सही दिखाते हैं इसके अंदर में। तो ये चीज़ें यहाँ पर रहती हैं, ठीक है। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. But एक रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी स्टूडेंट से, जो भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आपको किसी और टॉपिक पे हेल्प चाहिए मेरी, ठीक है, तो आप The E Nub को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको हेल्प मिले, ठीक है। और भी इस तरह की वीडियोस के लिए आपके एग्जाम आ रहे हैं, हमसे जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। आप चाहें तो ज्वाइन भी कर सकते हैं, छोटा सा एक अमाउंट होता है, उनतीस रुपये का पे करना होता है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने का बेनिफिट क्या है कि आप जो भी कमेंट करेंगे, तो मैं नॉर्मली क्या होता है, कई बार मुझे टाइम नहीं मिलता है कमेंट का आंसर देने का, पर जो ज्वाइन करने के बाद आप कमेंट करते हो तो आपका कमेंट अलग से ही हाईलाइट होता है। ज्वाइन करने का बेनिफिट क्या है, आपका कमेंट क्या है अलग से ही हाईलाइट होता है, और उस हाईलाइट पे नज़र ऑलमोस्ट पड़ती ही पड़ती है कि हाँ एक कमेंट है जो हाईलाइट हो रहा है, फिर मुझे उसका आंसर कंपलसरी देना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि कई बार होता है नज़र नहीं पड़ रहा या फिर ध्यान नहीं मिल रहा, टाइम नहीं मिल रहा, ठीक है, पर वो हाईलाइट हो रहा होता है, अलग से शो कर रहा होता है, तो उसको हम आंसर देते ही देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप ज्वाइन करोगे तो आपका एक बेनिफिट है कि आप डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। इवन दो व्हाट्सअप ग्रुप का अगर ज्वाइन करना हो तो वो कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. आप सभी को ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए, बाय बाय।